Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mega Classes में। बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास टेंथ के फिजिक्स का
सभी पांचों चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बारी बारी से देखेंगे। जहां दोस्तों शुरू करेंगे पहला चैप्टर प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन से,
जो bihar board मैट्रिक परीक्षा 2024 में पूछे जाएंगे। इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें, एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर के आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही आप लोग के लिए कोई वीडियो लेकर के आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन क्या है देखिए, समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। ऑप्शन ए है अनंत, बी है शून्य, सी है सौ सेंटीमीटर और डी है पचास सेंटीमीटर। देखिए ये 2021 एनुअल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत होती है, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। दूसरा क्वेश्चन देखिए, गोलीय दर्पण की परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। ऑप्शन ए है देखिए वक्रता त्रिज्या, बी है प्रधान अक्ष, सी है गोलीय दर्पण का द्वारक और डी है मुख्य फोकस। सही आंसर होगा देखिए ऑप्शन सी गोलीय दर्पण का द्वारक। ये देखिए 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, उत्तल लेंस के सामने वस्तु को कहाँ रखने पर प्रतिबिंब वस्तु के आकार का बनेगा। ये देखिए बोर्ड मॉडल और 15 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर हम वस्तु को टू एफ पर रखते हैं तब वस्तु का प्रतिबिंब और वस्तु का आकार सेम हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन देखिए इसका हो जाएगा टू एफ वन पर। चलिए ये हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, लेंस की क्षमता की इकाई क्या होती है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2020 में, 2022 में, 2023 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। लेंस की क्षमता का इकाई पूछ रहा है, लेंस की शक्ति का इकाई पूछ रहा है। ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही, डायोप्टर, ठीक है। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन देखिए, किस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं। ये भी देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, 14, 15, 20 और 21 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं? ऑप्शन ए देखिए है उत्तल लेंस, बी है अवतल लेंस, सी है परावलयिक लेंस और डी है बेलनाकार लेंस। तो आपको मालूम होगा उत्तल लेंस को हम क्या बोलते हैं, अभिसारी लेंस बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छः में उत्तल दर्पण का उपयोग होता है। ऑप्शन ए है देखिए वाहन के साइड मिरर के रूप में, चेहरा देखने के रूप में, फोकस ज्ञात करने में और दाढ़ी बनाने में। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा वाहन के साइड मिरर में उत्तल दर्पण का उपयोग होगा, चेहरा देखने में, फोकस ज्ञात करने में और दाढ़ी बनाने में अवतल लेंस का प्रयोग होता है, अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। तो इसका सही आंसर होगा छः का ऑप्शन ए। साथ में है किसी उत्तल लेंस द्वारा वस्तु का आभासी एवं आवर्धित प्रतिबिंब बनाने के लिए वस्तु की स्थिति क्या होनी चाहिए। ऑप्शन ए देखिए एफ यानी फोकस पर, बी है प्रकाशीय केंद्र पर, सी है वक्रता केंद्र पर, डी है एफ वन तथा प्रकाशीय केंद्र ओ के बीच। सही आंसर होगा देखिए डी। अगर वस्तु को प्रकाशीय केंद्र और फोकस के बीच में रखेंगे तब उत्तल लेंस के द्वारा आभासी और आवर्धित प्रतिबिंब बनेगा। ये देखिए 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए आठ में क्या है, दर्पण का सूत्र है, ये भी देखिए इक्कीस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन। तो दोस्तों सभी क्वेश्चन देखिए आप देख रहे होंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए कराए हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को शेयर करें। चलिए दर्पण का सूत्र है, ऑप्शन ए देखिए वन बटा भी प्लस वन बटा you equal to one बटा एफ, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेंस का सूत्र पूछ रहा है, तो देखिए दर्पण सूत्र में वन बटा भी प्लस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ होता है, इसमें उल्टा हो जाएगा, यानी कि प्लस की जगह पर माइनस हो जाएगा। तो ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही, वन बटा भी माइनस वन बटा you equal to one बटा एफ। चलिए ये लेंस सूत्र हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दस में देखते हैं, एक पारदर्शी गोलीय कवच की बाहरी त्रिज्या 20 सेंटीमीटर तथा भीतरी त्रिज्या उन्नीस दशमलव आठ सेंटीमीटर है, त्रिज्या आपतित प्रकाश के लिए यह कैसा व्यवहार करेगा? देखिए 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन। ऑप्शन ए है उत्तल लेंस के भांति, बी है प्रिज्म के भांति, सी है समांतर पट्टिका के भांति और डी है अवतल लेंस के भांति। तो सही आंसर देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन डी अवतल लेंस के भांति। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है, सरल सूक्ष्मदर्शी में किस प्रकार का लेंस कार्य करता है? सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल लेंस काम करता है, यानी कि ऑप्शन देखिए इसका हो जाएगा सी। दो मीटर फोकसांतर वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी? ऑप्शन ए देखिए minus zero point five dioptre, B है plus zero point five dioptre, C है दो डायोप्टर और डी है जीरो पॉइंट टू डायोप्टर। देखिए ये क्वेश्चन जो है 2012 में पूछा हुआ है, इसका सही आंसर होगा option B plus zero point five dioptre. आप इसको P equal to one बटा एफ का फॉर्मूला लगा करके बनाइएगा, ठीक है। तेरह में क्या है, किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है तो उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगी? ऑप्शन ए देखिए पंद्रह सेंटीमीटर, बी है दस सेंटीमीटर, सी है बीस सेंटीमीटर और डी है पाँच सेंटीमीटर। अब देखिए गोलीय दर्पण का फोकस दूरी दिया हुआ है, इसका वक्रता त्रिज्या पूछ रहा है। तो देखिए जो वक्रता त्रिज्या होता है वो फोकस दूरी का दुगना होता है, यानी कि आर इक्वल टू होता है टू एफ। तो अगर हम टू और एफ का मान दस दिया तो दस दूरी कितना हो जाएगा बीस, यानी कि ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही इसका तेरह का। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, किसी गोलीय दर्पण तथा किसी पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकस दूरियां माइनस पंद्रह सेंटीमीटर है, दर्पण तथा लेंस संभवतः क्या है? देखिए फोकस दूरी ऋणात्मक दिया हुआ है, तो ऋणात्मक फोकस दूरी अगर लेंस का बात करें तो उत्तल लेंस का होगा और दर्पण का बात करें तो अवतल दर्पण होगा। तो अवतल दर्पण और उत्तल लेंस देखिए कौन सा है, ऑप्शन ए है, तो यही हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पंद्रह में, अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? देखिए इक्कीस, बाईस और तेईस, तीन साल लगातार ये पूछा है क्वेश्चन। अभी देखिए इसको इसके ऊपर में ही बता रहे थे। देखिए जो अवतल दर्पण होगा उसका फोकस दूरी ऋणात्मक होगा, माइनस पंद्रह है ना दिया हुआ, तो इसका भी आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक हो जाएगी। निम्न में से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है? अगर लेंस का बात करेंगे तो अवतल लेंस का फोकस दूरी धनात्मक होगा, यानी कि ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। ये 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए 2021 का है, किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ और उसकी वक्रता त्रिज्या आर है तो निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है? R equal to two F, R equal to two F. देखिए ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही, ठीक है, सत्रह का ऑप्शन बी सही। अठारह में देखते हैं हम लोग क्या पूछा हुआ क्वेश्चन है, अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ पर रखा जाए ताकि प्रतिबिंब उल्टा बने, वास्तविक बने और समान आकार का बने। अब देखिए अवतल दर्पण रहे या उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण में अगर वस्तु को हम लोग रखते हैं वक्रता केंद्र पर, ठीक है, तब उल्टा बनेगा, वास्तविक बनेगा और समान आकार का बनेगा। ये देखिए इक्कीस में आया हुआ क्वेश्चन है। उन्नीस में है उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है। उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब देखिए हमेशा आभासी बनता है। ये इक्कीस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन, ऑप्शन हो जाएगा बीस का सही। चलिए अगला देखिए बीस में है प्रकाशिक माध्यम कितने प्रकार के होते हैं। ये देखिए इक्कीस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्रकाशिक माध्यम कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए है एक, बी है दो और सी है तीन और डी है चार। तो सही आंसर इसका देखिए होगा दो यानी बी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में अवतल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार की बनती है? केवल वास्तविक, केवल काल्पनिक, वास्तविक और काल्पनिक, केवल सीधा। देखिए अवतल दर्पण में वास्तविक भी बनेगा और काल्पनिक भी बनेगा, यानी कि इक्कीस का जो है आंसर वो हो जाएगा सी, ठीक है। उसके बाद एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या चालीस सेंटीमीटर, तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी? अब देखिए एफ इक्वल टू आप पढ़े होंगे आर बटा टू, तो आर कितना है चालीस और बटा टू करेंगे तो बीस, यानी कि देखिए तीस पंद्रह दस बीस, बीस कहाँ है डी में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर तेईस, अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ रखने पर प्रतिबिंब समान साइज का बनेगा? ये देखिए चौदह में पूछा हुआ था। अवतल दर्पण में अगर हम वक्रता केंद्र पर रखेंगे वस्तु को तब वो समान आकृति का बनेगा, यानी कि ऑप्शन कितना हो जाएगा बी हो जाएगा सही। चौबीस में देखिए किसी अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या तीस सेंटीमीटर है तो उसकी नभ्यांतर का मान क्या होगा? ये बोर्ड मॉडल का क्वेश्चन है। देखिए तीस दस पंद्रह बीस। अब देखिए वक्रता त्रिज्या आर दिया हुआ है, आर बटा टू इक्वल टू नभ्यांतर यानी फोकस दूरी पूछ दिया, तो तीस बटा दो यानी कि पंद्रह सेंटीमीटर, ऑप्शन क्या हो जाएगा सी हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पच्चीस, किसी प्रिज्म से जब किसी प्रिज्म से किसी प्रकार के किरण का अपवर्तन होता है तो आपतित किरण एवं निर्गत निर्गत किरण के बीच बने कोण को क्या कहते हैं? विचलन कोण कहते हैं, यानी कि ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही पच्चीस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छब्बीस में क्या कहता है, निम्नलिखित में से जल का अपवर्तनांक कौन सा है? जल का अपवर्तनांक देखिए दो हज़ार पंद्रह का कंपार्टमेंटल में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एक दशमलव तीन तीन जल का अपवर्तनांक हो जाएगा ऑप्शन ए सही। क्रांति कोण के लिए अपवर्तन कोण का मान कितना होना चाहिए? नब्बे डिग्री होना चाहिए, ऑप्शन हो जाएगा सी सही सत्ताईस का। नेक्स्ट देखिए प्रकाश के पीछे लौटने की प्रक्रिया कहलाता है प्रकाश का परावर्तन, ऑप्शन हो जाएगा ए सही। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए प्रकाश के परावर्तन के दूसरे नियम में किसका मान समान होता है? देखिए प्रकाश के परावर्तन का दूसरा नियम कहता है आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होगा, आपतन कोण परावर्तन कोण बराबर होगा नहीं, ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। तीस नंबर क्वेश्चन देखिए प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है? ये देखिए बारह एनुअल, बारह कंपार्टमेंटल, तेरह, पंद्रह, सोलह, बीस, इक्कीस, तेईस। बोलिए कितना बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रकाश का अपवर्तन के दो नियम है, बहुत ही आसान इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयुक्त होगा? ग्यारह, पंद्रह और इक्कीस। दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण का उपयोग होगा, ऑप्शन हो जाएगा बी सही। बत्तीस में है एक व्यक्ति समतल दर्पण की ओर चार मीटर प्रति सेकेंड के वेग की चाल से आ रहा है, व्यक्ति को समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा? तो देखिए अगर कोई व्यक्ति समतल दर्पण की ओर भी वेग से आएगा तो उसका प्रतिबिंब टू भी, भी वेग से आता हुआ प्रतीत होगा, यानी डबल हो जाएगा। तो चार दूनी आठ मीटर प्रति सेकेंड, यानी कि ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही बत्तीस का। तैंतीस में है यदि किसी समतल दर्पण को चार डिग्री कोण से घुमा दिया जाए तो परावर्तित किरण घूम जाएगी, डबल हो जाएगा। ये भी देखिए चार दूनी आठ डिग्री, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा सही। किसी समतल दर्पण का आवर्धन कितना होता है? देखिए ये 2023 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो किसी समतल दर्पण का आवर्धन जो है प्लस एक होगा, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पैंतीस में कहता है एक व्यक्ति जिसकी लंबाई डेढ़ मीटर है को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई कितनी रखनी होगी? तो देखिए अगर आदमी डेढ़ मीटर का है तो उसका आधा कर दीजिए, यानी कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सात पाँच मीटर। ये सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखिए किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है। देखिए 2019 में पूछा हुआ, उत्तल लेंस की फोकस दूरी निगेटिव होगा, ठीक है। तो ये देखिए ऑप्शन हो जाएगा बी सही, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए किसी गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी कितनी होगी? देखिए फोकस दूरी एफ इक्वल टू होता है आर बटा टू, तो पचास बटा दो करेंगे पच्चीस सेंटीमीटर, सी हो जाएगा आंसर सही। अड़तीस में निम्न में से कौन से पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? जल लेंस जैसा व्यवहार कर सकता है, कांच भी लेंस जैसा व्यवहार कर सकता है, प्लास्टिक भी लेंस जैसा व्यवहार कर सकता है, मिट्टी केवल जो है वो लेंस बनाने में प्रयुक्त नहीं होगा। ये ऑप्शन देखिए अड़तीस का हो जाएगा डी सही, 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। किसी शब्दकोश यानी डिक्शनरी में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पढ़ना पसंद करेंगे? बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन ए देखिए पचास फोकस दूरी का उत्तल लेंस, पचास फोकस दूरी का अवतल लेंस, पाँच फो, सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस और डी है पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए कहता है कि शब्दकोश के छोटे अक्षरों को पढ़ना है, तो शब्दकोश को जब हम पढ़ेंगे तो उसको नज़दीक से पढ़ेंगे, तो नज़दीक से अगर हम लोग पढ़ते हैं उसको और उसमें अगर हम लेंस का व्यवहार करते हैं तो दूर दूरदृष्टि दोष हो जाएगा, और दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए हमको उत्तल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी वाला उत्तल लेंस। अब पाँच सेंटीमीटर वाला ही क्यों लेना है, पचास वाला क्यों नहीं लेना है? ऑप्शन ए में भी दिया हुआ है। तो आप बात कीजिए पी इक्वल टू होता है वन बटा एफ, तो फोकस जितना कम रहेगा पावर उतना ज़्यादा होगा। तो फोकस अगर हम पचास वाला लेंगे तो उसका पावर ज़्यादा होगा, तो पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस लेना अच्छा होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आदीप्त वस्तुएं, ऑप्शन ए है स्वयं ऊर्जा उत्सर्जित करती है, स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इकतालीस में, किसी बिंदु वस्तु से निकलकर किरणें लेंस से अपवर्तित होकर जिस बिंदु पर मिलते उसे क्या कहते हैं। देखिए 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, समझिएगा, किसी बिंदु वस्तु से अगर किरणें निकलता है और लेंस से अपवर्तित होकर जिस बिंदु पर मिलेगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको फोकस, उसको फोकस बोलेंगे। यानी का ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही इकतालीस का। अगला देखिए, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होगा। ऑप्शन ए देखिए उल्टा, बी है सीधा और बड़ा, डी है उल्टा एवं बड़ा और डी है सीधा एवं छोटा। अब देखिए उत्तल लेंस में सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनेगा, इसीलिए उत्तल लेंस का प्रयोग जो है वाहनों के साइड मिरर में करते ताकि दूर का वस्तु जो है छोटा हमको दिखाई पड़ जाए और सीधा दिखाई पड़ जाए। तैंतालीस में है बड़े द्वारक के अवतल दर्पण की फोकस एक बिंदु बिंब स्थित है। ठीक है, अब देखिए अवतल दर्पण के मुख्य फोकस पर एक बिंदु बिंब यानी कि एक बिंदु वस्तु स्थित है जिसका एक प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। गोलीय विपथन के कारण अन्य प्रतिबिंब कहाँ पर बनेंगे? ऑप्शन ए है काल्पनिक तथा दर्पण के पीछे, बी है काल्पनिक तथा दर्पण के आगे, सी है वास्तविक तथा दर्पण के पीछे और इसका डी ऑप्शन देखिए है वास्तविक तथा दर्पण के आगे। सही आंसर देखिए होगा ऑप्शन ए काल्पनिक तथा दर्पण के पीछे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 2013 में पूछा हुआ है, गोलीय दर्पण में फोकसांतर और वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध है? F equal to R by two या R equal to two F, R equal to two F देखिए एक में दिया हुआ, यही हो जाएगा सही। किसी दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है। ऑप्शन ए देखिए है समतल, बी है अवतल, डी है उत्तल और सी है उत्तल और डी है, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अवतल दर्पण अगर रहेगा तब बड़ा प्रतिबिंब बनेगा, उत्तल में छोटा बनेगा। ये 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छियालीस में कहता है किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी कौमा सीधा तथा बिंब यानी कि वस्तु से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? 2013 और 2023 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच, बी है वक्रता केंद्र पर, सी है वक्रता केंद्र से परे और डी है दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगर हम वस्तु को दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच रखेंगे तब अवतल दर्पण में आभासी सीधा और वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनेगा। सैंतालीस में यदि समतल दर्पण को अभिलंब की दिशा में पाँच सेंटीमीटर खिसका दिया जाए तो प्रतिबिंब कितना खिसक जाएगा? देखिए समतल दर्पण में अगर हम इसको पाँच सेंटीमीटर खिसकाएंगे तो दोगुना खिसकेगा, यानी कि दस सेंटीमीटर। ऑप्शन जो है सैंतालीस का हो जाएगा सी सही। उनचास अड़तालीस में है सूरज की किरणों को एक अवतल दर्पण के गौण अक्ष यानी सेकेंडरी एक्सिस के समानांतर आपतित कराया गया है। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी की आधी दूरी पर एक समतल दर्पण अभिसारी किरणों को प्राप्त कर परावर्तित करता है। समतल दर्पण द्वारा बना हुआ प्रतिबिंब कैसा होगा? काल्पनिक होगा और सीधा होगा। ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही।
उनचास में है देखिए, गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसके वक्रता त्रिज्या का। अब देखिए फोकस दूरी एफ का बात हो रहा है और वक्रता त्रिज्या का कितना होगा, तो देखिए एफ इक्वल टू होता है आर बटा टू, तो वक्रता त्रिज्या का आधा हो जाएगा, नहीं ऑप्शन देखिए उनचास का ए हो जाएगा सही। उसके बाद स्पेक्ट्रम के किस रंग की किरण का झुकाव सबसे अधिक होता है, ये क्वेश्चन देखिए 2011 और 15 में पूछा हुआ है। स्पेक्ट्रम में किस रंग का किरण झुकाव सबसे अधिक होगा, बैगनी का किरण झुकाव सबसे अधिक होता है। इक्यावन में है तैलीय कागज होगा, देखिए अगर कागज में तेल लगा हुआ रहेगा तो वो पारभासी बन जाएगा, यानी कि हल्का फल्का पार दिखाई दे सकता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा सही। ये भी एक इसमें पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होगा, संभवतः दर्पण है। देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए अगर आप उत्तल दर्पण के सामने कितना भी दूर खड़े रहिएगा तो उसका सीधा प्रतिबिंब बन जाएगा, इसीलिए वाहनों के साइड मिरर में उत्तल दर्पण का उपयोग होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तल। उसके बाद तिरपन में है किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, इसका भी आंसर देखिए उत्तल हो जाएगा। 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, माइनस चार डायोप्टर क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। अब देखिए क्षमता दिया यानी कि P दिया हुआ है और P equal to होता है वन बटा एफ, और एफ पूछ रहा है तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बटा पी हो जाएगा। और अब यहाँ पर देखिए डायोप्टर में दिया हुआ है तो इसको अगर हम लोग सेंटीमीटर में बदलेंगे तो हो जाएगा एक बटा सौ, तो सौ को चार से काटेंगे तो पच्चीस चौका सौ, यानी कि देखिए इसका जो सही आंसर आएगा वो आ जाएगा ऑप्शन बी पच्चीस सेंटीमीटर। निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच का कोण क्या कहलाता है? निर्गत किरण और अभिलंब के बीच का कोण निर्गत कोण कहलाएगा, नहीं ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा। 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए छप्पन में समतल दर्पण द्वारा बने वस्तुओं का प्रतिबिंब कैसा होता है? ऑप्शन ए वास्तविक है, बी काल्पनिक है, सी उल्टा है और डी आगे है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी काल्पनिक। 2015 और 23 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा बी सही। संतावन में एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी प्लस बीस सेंटीमीटर है, यह गोलीय दर्पण होगा। देखिए दर्पण दिया हुआ प्लस, दर्पण का फोकस दूरी दिया हुआ है प्लस में, तो इसका मतलब ये उत्तल दर्पण होगा, नहीं ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही इसका, ठीक है। ये किस में पूछा हुआ क्वेश्चन। अंठावन में कहता है कि प्रकाश की चाल भिन्न भिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न होती है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी, ये किस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्नेल का नियम का गणितीय रूप कौन सा है? ये क्वेश्चन देखिए तेरह में, पंद्रह में, सोलह में, उन्नीस में, इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। स्नेल का नियम होता है mu equal to sine I बटा साइन are, यानी कि ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के पराकिरणन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए देखिए वायुमंडलीय प्रभाव, बी है किंडल प्रभाव, सी है टिंडल प्रभाव, डी है क्विंटल प्रभाव। अब देखिए चौदह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन हो जाएगा सी सही, टिंडल प्रभाव। इकसठ में स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? पंद्रह, बाईस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए प्रिज्म का प्रयोग किया जाएगा, नहीं ऑप्शन देखिए डी हो जाएगा सही इसका। क्वेश्चन नंबर बासठ में देखिए, किसी माध्यम का अपवर्तनांक का मान होगा पंद्रह, इक्कीस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब देखिए अपवर्तनांक होता है मी और मी इक्वल टू अभी हम लोग देख रहे थे साइन आई बटा साइन आर स्नेल के नियम से, तो sine i by sine r कहाँ पर है? ए में है, यही आंसर सही हो जाएगा। तिरसठ में अगर किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर हो तब r equal to F two F, तो एफ इक्वल टू आर बटा टू, यानी कि ऑप्शन देखिए इसका भी ये हो जाएगा सही। अवतल लेंस का आवर्धन स्मॉल एम बराबर होता है तेरह, बीस, इक्कीस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आवर्धन एम इक्वल टू होगा भी बटा यू, यानी भी बटा यू देखिए ऑप्शन डी में हो जाएगा सही। पैंसठ में देखिए अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगी? देखिए ये एक अवतल दर्पण में डायग्राम दिया हुआ है, देखिए यहाँ से ये जो है आपतित किरण है और समानांतर, तो समानांतर कहाँ से गुजरेगा? फोकस से गुजरेगा, नहीं ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही एफ। छियासठ में जब प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है। अब देखिए हवा जो है वो हो जाएगा विरल माध्यम किसकी तुलना में? कांच की तुलना में, यानी विरल से सघन माध्यम में। अगर कोई किरणें विरल से सघन माध्यम में जाती है तब जो है वो ऑप्शन देखिए इसका बी हो जाएगा सही, अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, यानी अभिलंब के निकट, यानी ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही इसका। उसके बाद सड़सठ में है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस उपकरण से संभव होता है? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण प्रिज्म से, यानी ऑप्शन देखिए इसका सी हो जाएगा सही सड़सठ का। अड़सठ में है दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंगदैर्घ्य अधिकतम होता है? ऑप्शन ए देखिए बैगनी है, फिर लाल है, नीला है, पीला है। दो हज़ार तेरह, सोलह और उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए लाल रंग का तरंगदैर्घ्य जो है वो सबसे अधिक हो जाएगा, यानी ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। साइड मिरर के रूप में किसका उपयोग उपयोग करेंगे? उत्तल दर्पण का, नहीं बी हो जाएगा सही। पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। विरल से सघन माध्यम में जाती हुई किरण, देखिए विरल से सघन, अभी हम लोग उसके ऊपर देख ही रहे थे जो हवा और कांच से जा रहा था, तो अभिलंब की ओर मुड़ेगा, यानी कि ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही। ठीक है, याद रखिएगा विरल से सघन अभिलंब की ओर और सघन से विरल उल्टा होगा तो अभिलंब से दूर हो जाएगा। इकहत्तर में किसी उत्तल लेंस का फोकस अंतर पचास सेंटीमीटर, तो इसका क्षमता कितना होगा? अब देखिए अगर क्षमता हो का बात करें तो पी इक्वल टू होता है वन बटा एफ, और अगर हम इसको सेंटीमीटर को मीटर बदलेंगे तो सौ बटा पचास तो हो जाएगा दो डायोप्टर, उत्तल है इसीलिए निगेटिव होगा, तो इसका सही आंसर होगा जाए माइनस दो डायोप्टर सी बराबर। बहत्तर में है किसी दर्पण से वस्तु को कहीं भी रखने से वस्तु के बराबर आकार का सीधा प्रतिबिंब बनता है तो दर्पण कैसा होगा? कहीं पर भी रखेंगे सीधा बनेगा, यानी कि उत्तल हो जाएगा। ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही, ये 2020 में पूछा हुआ। तिहत्तर में है निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन देखिए, जल जो है इससे लेंस बना सकते हैं, कांच से भी बना सकते हैं, पीतल से नहीं बन सकता है, तो ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। निम्नलिखित में से कौन सा संख्या प्रकाश के अपवर्तन के नियम के लिए सही है? इक्कीस में और तेईस में। देखिए प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम है, तो दो हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सही चौहत्तर का। अगला क्वेश्चन देखिए पचहत्तर में पूछ रहा है कि लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितना होता है? तो लेंस में दो मुख्य फोकस होता है, एफ वन और two F one. Question number छिहत्तर देखिए, एफ सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले एक अवतल दर्पण के सामने टू एफ सेंटीमीटर की दूरी पर एक बिंब को रखने पर दर्पण द्वारा इसका प्रतिबिंब बनेगा। ऑप्शन ए देखिए है अवतल के फोकस पर, अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस था वक्रता केंद्र के पीछे और अवतल दर्पण के पीछे। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी इसका, अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर। अगला क्वेश्चन है देखिए, निर्देशांक चिन्ह परिपाटी के अनुसार अवतल दर्पण था उत्तल दर्पण की फोकस दूरी। अब देखिए अवतल का फोकस दूरी हो जाएगा ऋणात्मक और उत्तल का फोकस दूरी हो जाएगा धनात्मक, तो ऋणात्मक धनात्मक देखिए ऑप्शन बी में है। अठहत्तर में है जब किसी बिंब को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र तथा मुख्य फोकस के बीच रखा जाएगा तो दर्पण का प्रतिबिंब कैसा बनेगा। अब देखिए दर्पण को कहाँ रखा हुआ है, ये वक्रता केंद्र और फोकस के बीच रखा हुआ। तो अगर हम अवतल दर्पण में वस्तु को वक्रता केंद्र और फोकस के बीच रखेंगे तो वास्तविक उल्टा और वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनेगा, नहीं ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर उनासी देखिए, एक छोटे द्वारक वाले अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है, इस दर्पण की वक्रता त्रिज्या होगी। अब देखिए अवतल दर्पण का फोकस दूरी दिया हुआ 10 सेंटीमीटर, तो इसका वक्रता त्रिज्या पूछ रहा है। तो देखिए आर इक्वल टू क्या होता है, टू एफ होता है, तो दस दूनी बीस सेंटीमीटर हो जाएगा, नहीं ऑप्शन हो जाएगा बीस सही। अस्सी में है मोटर गाड़ियों में चालक के सामने लगे दर्पण यानी अग्रदीप होते हैं। देखिए आगे वाला जो दर्पण होता है मोटर चालक मोटर चालक में, वो दर्पण उत्तल होता है, यानी कि सी हो जाएगा सही है। देखिए उन्नीस और बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। अब उत्तल दर्पण में हमेशा जो है सीधा प्रतिबिंब बनेगा, तो काल्पनिक और बिंब की अपेक्षा सीधा, सही आंसर देखिए इक्यासी का सी हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक जरूर कर दें। चलिए बिरासी में क्या है, जब किसी समतल दर्पण पर अभिसारी प्रकाश किरणपुंज आपतित होती है तो परावर्तन के बाद परावर्तन के बाद दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होगा। ये देखिए 2023 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कहता है समतल दर्पण पर अगर अभिसारी किरणपुंज पड़ेगा तब कैसा प्रतिबिंब प्राप्त होगा। तो देखिए ऑप्शन इसका हो जाएगा बी सही, काल्पनिक और दर्पण के आगे, यानी ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर तिरासी देखिए, एक उत्तल लेंस होता है, 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन। तो एक उत्तल लेंस जो है सभी जगह समान मोटाई का गलत हो गया, बीच की अपेक्षा किनारे पर मोटा, यही सही हो जाएगा। ठीक है, बीच नहीं नहीं गलत हो गया, ये सी होगा सही, किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा। उत्तल लेंस इस प्रकार का होगा तो बीच में मोटा रहेगा, किनारे में पतला रहेगा, नहीं ऑप्शन देखिए इसका सी हो जाएगा सही। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौरासी, निम्नलिखित में से किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब कौन बना सकता है? ऑप्शन ए है कांच की पट्टिका, बी है उत्तल लेंस, सी है अवतल लेंस और डी है इनमें से कोई नहीं। बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, उत्तल लेंस अगर रहेगा तो वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा नहीं, ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर पचासी देखिए, बारह में पूछा हुआ है, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखना होगा? ऑप्शन ए है लेंस के फोकस पर, बी है फोकस की दुगनी दूरी पर। सही आंसर हो जाएगा बी। देखिए फोकस दूरी के दुगनी दूरी पर अगर रखेंगे तो समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त होगा। टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी पराघटना को प्रदर्शित करता है? 2019 और 21 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, सही आंसर होगा प्रकाश का प्रकीर्णन, ऑप्शन डी। सतासी में वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा होती है, ऑप्शन देखिए इक्कीस, इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन, ऑप्शन ए है कम, बी है ज़्यादा, सी है समान और डी है इनमें से कोई नहीं। देखिए निर्वात में प्रकाश की चाल और हवा में प्रकाश की चाल लगभग समान होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा सही इसका। निम्न में से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होगी? 2019 और 23 में पूछा हुआ क्वेश्चन, तो अवतल लेंस का फोकस दूरी धनात्मक होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए सही। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बिंब की बिंब दूरी ली जाती है, ऋणात्मक हो जाएगा बी सही। उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए नब्बे में, निम्न में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम होगा? निर्वात में प्रकाश की चाल अधिकतम होता है। उन्नीस और बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन। बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन क्या है? प्रकाश की चाल न्यूनतम कहाँ पर होगा? तो देखिए जितना सघन माध्यम रहेगा प्रकाश का चाल उतना न्यूनतम होगा, यानी कि कांच में प्रकाश का चाल न्यूनतम रहेगा, यानी ऑप्शन हो जाएगा डी सही। उसके बाद कहता है कि निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होगा? देखिए दर्पण में फोकस दूरी धनात्मक किसका होगा? उत्तल दर्पण का, यानी ऑप्शन हो जाएगा बी सही। क्वेश्चन नंबर देखिए 93 में, यदि किसी समबाहु त्रिभुज यानी प्रिज्म में निर्गत कोण और विचलन कोण क्रमशः 40 और 30 डिग्री है तो आपतन कोण कितना होगा? ये देखिए 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है 40 डिग्री, बी है 50 डिग्री, सी है 60 डिग्री और डी है 70 डिग्री। तो इसका सही आंसर देखिए होगा ऑप्शन बी 50 डिग्री। चौरानवे में है एक उत्तल लेंस का क्षमता एक डायोप्टर है तो उस लेंस की फोकस दूरी कितना होगा? उत्तल लेंस है इसीलिए फोकस दूरी इसका देखिए ऋणात्मक होगा, यानी कि माइनस सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन हो जाएगा इसका डी सही चौरानवे का। पंचानवे में है उत्तल लेंस द्वारा आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब तब बनता है जब वस्तु रहती है। ऑप्शन ए है देखिए अनंत पर, बी है फोकस और लेंस के बीच, सी है फोकस पर, डी है फोकस दूरी और दुगनी फोकस दूरी के बीच। सही आंसर होगा ऑप्शन बी फोकस और लेंस के बीच। बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। पानी में डूबे एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी हवा में इसकी फोकस दूरी की अपेक्षा, अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए पानी में डूबे एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी हवा में इसकी फोकस दूरी की अपेक्षा अधिक रहेगा, नहीं ऑप्शन देखिए छियानवे का ए हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर 97 देखिए, इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन क्या है, तालाब का जल कम गहरा प्रतीत होने का कारण क्या है, अपवर्तन, यानी ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। फोटोग्राफिक कैमरा का अभिदृश्यक कैसा होता है, उत्तल लेंस का होता है। बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, सी हो जाएगा सही। निन्यानवे कहता है एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा हुआ होता है, तो देखिए एक प्रिज्म जो है इस प्रकार से रहेगा तो वो तीन सतहों से घिरा हुआ रहेगा। सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन करने पर आपतन कोण आई बराबर नहीं है जीरो और अपवर्तन कोण आर में क्या संबंध होगा, तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए अपवर्तन कोण और आपतन कोण बराबर हो जाएगा, सही आंसर देखिए हो जाएगा बी इसका, ठीक है। तो ये हो गया। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें।
अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर दूसरा अध्याय मानव नेत्र एवं रंग बिरंगा संसार यानी human eye and colourful world का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर को देखेंगे। पहला क्वेश्चन, वर्ण विक्षेपण में किस वर्ण का प्रकाश सबसे अधिक विचलित होता है? ये क्वेश्चन देखिए 2015 और 23 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए है लाल, बी है पीला, सी है बैंगनी और डी है आसमानी। सही आंसर क्या हो जाएगा? बैंगनी। बैंगनी का झुकाव जो है सबसे अधिक होता है जब प्रकाश की किरणें वर्ण विक्षेपित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दूसरा, रेलवे के सिग्नल पर प्रकाश का लाल रंग ही क्यों होता है? 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है और लाल रंग जो है दूर से ही दिखाई दे देगा, तो लाल रंग का सिग्नल लिया जाता है। यानी कि ऑप्शन देखिए इसका ए हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तीसरा क्या है, श्वेत प्रकाश के विभिन्न वर्णों में विभक्त होने की घटना को क्या कहते हैं? विभक्त वर्णों मतलब विभिन्न रंगों में विभक्त होने की घटना को क्या कहते हैं? 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, प्रकाश का अपवर्तन और प्रकाश का विचलन। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी सही। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण है। 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, नीला, हरा, लाल और इनमें से सभी। तो देखिए प्रकाश का प्राथमिक वर्ण के लिए याद रखिएगा राम गोविंद बाबू, एक ट्रिक, राम गोविंद बाबू, तो आर से रेड हो जाएगा, जी से गोविंद यानी कि ग्रीन और बी से ब्लू, राम गोविंद बाबू, ये ट्रिक है प्राथमिक वर्ण के लिए। तो देखिए लाल, नीला और हरा तीनों आएगा, इनमें से सभी हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा सही चार का। क्वेश्चन पाँच देखिए, क्या कारण है कि अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीले रंग की अपेक्षा काला दिखाई देता है? 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट चुन के लाए हैं, इसलिए आप एक एक क्वेश्चन को अपने कॉपी पर नोट कर लीजिएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है, इसलिए एक एक भी एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं कीजिएगा, सब क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। तो देखिए अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीला इसलिए दिखाई पड़ता है क्योंकि वहाँ वायुमंडल नहीं होता है, तो ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा इसका सही। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करें।
छठा क्वेश्चन है, आबिंदुकता दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए देखिए है उत्तल, बी है अवतल, सी है सिलिंड्रिकल यानी कि बेलनाकार और डी है उभयोत्तल। सही आंसर क्या हो जाएगा? बेलनाकार। आबिंदुकता को दूर करने के लिए बेलनाकार ये लेंस का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। सतमा है, एक लेंस की क्षमता प्लस पाँच डायोप्टर है, यह किस प्रकार का लेंस है? देखिए 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए उत्तल लेंस, बी है अवतल लेंस, सी है बेलनाकार लेंस और डी है अपसारी लेंस। तो देखिए प्लस पाँच डायोप्टर का मतलब क्या हो गया कि फोकस रहेगा प्लस में, प्लस में फोकस किसका होता है? उत्तल लेंस का। तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। ये क्वेश्चन देखिए अठारह में दिया हुआ है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम सेंटीमीटर की दूरी कितनी होती है? देखिए चौदह में, ग्यारह में, उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी सेंटीमीटर में पच्चीस सेंटीमीटर होता है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा सही। किस लेंस की क्षमता एक डायोप्टर होगी? उत्तल लेंस, अवतल लेंस, बेलनाकार लेंस और बाईफोकल लेंस। सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तल लेंस, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा सही। उसका अगला क्वेश्चन है दस में, एक व्यक्ति अपनी आँखों को, आँखों के दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस चश्मे का व्यवहार करता है, उसकी आँखों में दृष्टि दोष क्या है? अब देखिए अवतल लेंस जो है निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि ऑप्शन देखिए इसका ये हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देखिए 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन क्या है, एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु क्या होगा? एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु अनंत पर होगा, यानी ऑप्शन देखिए डी हो जाएगा सही। बारह में है, आंख में जाने वाले प्रकाश की तीव्रता को नियंत्रित कौन करता है? आंख में जाने वाले प्रकाश की तीव्रता को पुतली नियंत्रित करेगा, यानी कि ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा दोस्तों सही। तेरह में है, मानव नेत्र के लिए दृष्टि का अस्थायित्व होता है एक बटा सोलह सेकंड, यानी कि ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। सभी आप क्वेश्चन आपको देखिए इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है दोस्तों, इसलिए एक एक क्वेश्चन को आप रट लीजिएगा और आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तु को फोकसित कर सकता है, ऐसा हो पाने का कारण क्या है? जरा दूरदर्शिता, सामंजन, हाँ ये देखिए सामंजन क्षमता हो जाएगा, ऑप्शन बी सही। पंद्रह में है, दो डायोप्टर क्षमता वाले लेंस का फोकसांतर कितना होगा? अब देखिए क्षमता P इक्वल टू होता है वन बटा एफ, तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा वन बटा पी। अब ये डायोप्टर में दिया होता है, अगर हम इसको सेंटीमीटर में बदलते हैं तो लिखना पड़ेगा सौ बटा ये पी, तो पी कितना है दो, तो यानी कि पचास, तो पचास सेंटीमीटर देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, समान दृष्टि के वयस्क के लिए दर्शन की अल्पतम सेंटीमीटर की दूरी होती है। चौदह और बारह में पूछा हुआ क्वेश्चन, अल्पतम मतलब न्यूनतम सबसे कम, तो पच्चीस सेंटीमीटर होता है, ठीक है लगभग में, तो ये याद रख लीजिएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। नेत्र लेंस के प्रकाश का वर्तनांक, ने, नेत्र लेंस के पदार्थ का वर्तनांक लगभग होता है। अब देखिए नेत्र लेंस जो है उत्तल लेंस जैसा व्यवहार करता है, तो उत्तल लेंस का जो अपवर्तनांक हो जाएगा वो कितना हो जाएगा एक दशमलव तीन नौ छः, यानी कि ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। अठारह में नेत्र लेंस की फोकस दूरी बढ़ने बढ़ने बढ़ जाने से आंख में कौन सा दोष उत्पन्न हो जाएगा? दूरदृष्टि दोष हो जाएगा, यानी कि देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा दीर्घ दृष्टि दोष या दूरदृष्टि दोष एक ही होता है।
आई गोलक यानी आई बॉल की त्रिज्या बढ़ जाने से आँख में कौन सा दोष उत्पन्न हो जाएगा? देखिए अगर आँख गोलक का त्रिज्या बढ़ जाएगा तब उसे दूर की वस्तु दिखाई नहीं देगी, यानी कि उसको निकट दृष्टि दोष हो जाएगा। तो ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही। उसके बाद बीस में डॉक्टर वर्मा के चश्मे की क्षमता plus zero point two five dioptre है, उनके आँख से उत्पन्न दोष है। देखिए प्लस डायोप्टर दिया हुआ है, इसका मतलब उत्तल लेंस, और उत्तल लेंस किसमें लगता है? दूरदृष्टि दोष में, यानी कि ऑप्शन देखिए हो जाएगा बी सही। क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के दिया है। इक्कीस में देखिए दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति जिस चश्मे का उपयोग करते हैं उसमें लगे लेंस होते हैं। अब दूरदृष्टि दोष वाला जो है उत्तल लेंस का प्रयोग करेगा। दो हज़ार उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ऑप्शन इसका देखिए ए हो जाएगा सही, ठीक है, उत्तल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोटोग्राफी कैमरे का भी दृश्यक होता है। फोटोग्राफी कैमरे का भी दृश्यक जो है उत्तल लेंस का होगा, यानी ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा। और अगर पूछेगा कि मानव नेत्र में जो है कौन सा लेंस होगा तो उसमें भी उत्तल लेंस ही होगा। अगर हो सकता है क्वेश्चन पूछ दे तो याद रखिएगा। तेईस में है निकट दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस से किया जाता है? देखिए ग्यारह में, बीस में और बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का व्यवहार करेंगे, नहीं ऑप्शन हो जाएगा बी सही। मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हुआ है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तेरह में, चौदह में, सोलह में, इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो मानव नेत्र के रेटिना पर जो है प्रतिबिंब बनता है, रेटिना को दृष्टि पटल के नाम से जाना जाता है, तो इसका देखिए ऑप्शन हो जाएगा डी सही, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए पच्चीस में क्या कहता है, नेत्र द्वारा किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो नेत्र देखिए किसी भी वस्तु का उल्टा, वास्तविक और वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है, यानी कि देखिए वास्तविक, उल्टा और छोटा कहाँ है, डी में है, तो इस सही आंसर यही हो जाएगा। दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन था। दो हज़ार सोलह में क्या पूछा हुआ, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? अभी देखिए आपको समझा रहे थे, मानव नेत्र में उत्तल लेंस पाया जाता है, तो ऑप्शन ये देखिए इसका हो जाएगा सही। मानव नेत्र द्वारा बने प्रतिबिंबों के लिए पर्दे का काम कौन करता है? रेटिना यानी कि दृष्टि पटल। देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा सही। सामान्य आंख के दृष्टि पटल यानी कि रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होगा? तो ये वास्तविक होगा और उल्टा होगा, वास्तविक और उल्टा यानी कि डी देखिए हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उनतीस में कहता है दस मीटर फोकसांतर वाले किसी अवतल लेंस की क्षमता कितनी होगी? क्षमता पूछ रहा है, देखिए P इक्वल टू क्या होता है, वन बटा एफ होता है। अब अगर हम इसको सेंटीमीटर में बनाने की कोशिश करेंगे तो सौ बटा एफ और एफ दिया हुआ है दस मीटर, तो अगर हम इसको दस लेते हैं तो दस आ जाएगा, यानी कि दस डायोप्टर देखिए हो जाएगा, और अवतल लेंस है इसीलिए माइनस रहेगा, तो माइनस दस डायोप्टर देखिए कौन सा ऑप्शन है, माइनस दस डायोप्टर देखिए ये डी ए, सी में है, तो सही आंसर सी हो जाएगा। तीस में कहता है प्रकाश की किस घटना के कारण सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से लगभग दो मिनट पूर्व ही दिखाई देने लगता है। 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर देखिए प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन, पराकीर्णन दिया हुआ है, वायुमंडलीय अपवर्तन एवं पराकीर्णन दोनों दिया हुआ। सही आंसर इसका बी होगा, वायुमंडलीय अपवर्तन, ठीक है। 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख पाता उस नेत्र में दोष उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए देखिए है दूरदृष्टि दोष, बी है निकट दृष्टि दोष, सी है जरा जरा दृष्टि दोष और डी है वर्णांधता। तो देखिए निकट का वस्तु दिखाई नहीं दे रहा, नहीं उसको दूर दृष्टि दोष है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। निकट दृष्टि दोष वाले मनुष्य के चश्मे में होता है। देखिए निकट दृष्टि दोष वाले मनुष्य में अवतल लेंस का चश्मा होगा। 2016 में देखिए क्वेश्चन पूछा है। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तित किया जाता है। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। ऑप्शन ए देखिए पुतली द्वारा, बी है दृष्टि पटल द्वारा, सी है पक्ष्माभी द्वारा और डी है परितारिका द्वारा। सही आंसर होगा ऑप्शन सी इसका देखिए पक्ष्माभी द्वारा यानी कि सिलरी मांसपेशियों द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग चौंतीस में। चौंतीस में कहता है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? नेत्र का रंगीन भाग ऑप्शन ए देखिए कॉर्निया है, बी रेटिना है, सी परितारिका है और डी पुतली। सही आंसर होगा ऑप्शन सी परितारिका जो है आइरिस इसको बोलते हैं, यही नेत्र का रंगीन भाग होता है। 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन। 2015 और 23 में क्या पूछा है? आकाश का रंग नीला दिखना किस घटना के कारण आधारित होता है? प्रकाश का पराकीर्णन देखिए यही हो जाएगा सही। चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला दिखाई पड़ेगा। चौदह में, उन्नीस में, बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, अंतरिक्ष काला दिखाई पड़ता है। तारे का टिमटिमाने का कारण है, 2021 में पूछा हुआ तो तारे का टिमटिमाना वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ऐसा हो पाता है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। तारों का टिमटिमाना प्रकाश की किस घटना पर आधारित है? देखिए दोनों एक ही क्वेश्चन पूछा हुआ है 2021 और 22 में। प्रकाश के पराकीर्णन, प्रकाश के अपवर्तन, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण और प्रकाश का अपवर्तन। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रकाश का अपवर्तन। सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? उत्तल लेंस का उपयोग होता है। पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, देखिए डी हो जाएगा इसका सही। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का या सही मात्रक क्या होगा? देखिए ये उन्नीस में, इक्कीस में और बाईस में पूछ रहा है। आप देखिए आवर्धन बराबर क्या होता है? प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई, इसका कोई भी मात्रक नहीं होगा क्योंकि ऊंचाई और ऊंचाई दोनों का मात्रक मीटर कट जाएगा। उसके बाद इकतालीस में है नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? ऑप्शन ऑप्शन इसका देख लेते हैं, कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर, अभिनेत्र लेंस पर, सी में है नेत्रोद पर और डी है दृष्टि पटल पर। ये देखिए 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो सही आंसर होगा दृष्टि पटल पर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, रेटिना पर हो जाएगा। वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग यानी कि वर्ण अधिक प्रकीर्णित होता है? 2019 और 20 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए लाल है, नारंगी है, पीला है, ब्लू है, तो सबसे अधिक प्रकीर्णित कौन होगा? नारंगी हो, ए, सॉरी नीला होगा, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखिए, अठारह में और इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से प्रकाश के रंगों में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होगा? तो सबसे अधिक अपवर्तनांक देखिए बैंगनी रंग का होगा। जो प्रकाश सबसे ज़्यादा मुड़ेगा उसका अपवर्तनांक भी सबसे ज़्यादा होगा, यानी कि ऑप्शन डी होगा, हो जाएगा इसका सही। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, इंद्रधनुष का बनना किस परिघटना पर आधारित है? इंद्रधनुष का बनना जो है प्रकाश के परावर्तन, अपवर्तन, वर्ण विक्षेपण, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। हालांकि इसमें प्रकाश का परावर्त अपवर्तन भी होता है, तो दोनों होना चाहिए सही इसका। निर्वात में प्रकाश की चाल कितना है, तीन गुना दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी सी हो जाएगा सही इसका। अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है।
क्लास टेंथ के फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज हम लोग जारी रखेंगे।
अब
हम लोग देखेंगे विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर। जहां दोस्तों विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर। पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हम लोग शुरू करेंगे। प्रतिरोधकता का ऐसे मात्रक क्या होता है? देखिए आपके डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा होगा प्रतिरोधकता का ऐसे मात्रक क्या होता है। और कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए, पंद्रह में, बारह में, सोलह में, बीस में और बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब प्रतिरोधकता का ऐसे मात्रक क्या होता है? देखिए प्रतिरोध तो नहीं होगा, ओम मीटर, बाट और एम्पियर। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ओम मीटर। यानी याद कर लीजिए, रटिए इसको। प्रतिरोधकता का ऐसे मात्रक ओम मीटर, प्रतिरोधकता का ऐसे मात्रक क्या हो जाएगा, ओम मीटर, बी नंबर। विद्युत आवेश के प्रवाह को दर को कहते हैं, बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। विद्युत आवेश के प्रवाह के दर को क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। रट लीजिए इसको। विद्युत धारा का परिभाषा भी अगर पूछेगा तो आप लिख सकते हैं, विद्युत आवेश के प्रवाह के दर को विद्युत धारा कहते हैं। ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही। तीसरा क्वेश्चन है, प्रतिरोधक का मान बढ़ाने के लिए प्रतिरोधकों को जोड़ना चाहिए। ऑप्शन ए देखिए पार्श्व क्रम में है, ऑप्शन बी देखिए समानांतर क्रम में। अब देखिए पार्श्व क्रम और समानांतर क्रम दोनों एक ही होता है, और सी में दिया हुआ ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। ये देखिए तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों प्रतिरोध को मान बढ़ाने के लिए देखिए प्रतिरोध का संयोजन दो तरह से होता है। एक होता है श्रेणी क्रम में, तो श्रेणी क्रम में जितना भी प्रतिरोधक जुड़ा हुआ रहेगा वो सबका समेशन होता है, नहीं कि R one plus R two plus R three, मतलब जितना भी जुड़ा हुआ रहेंगे हम लिख सकते हैं समेशन ऑफ आर. तो देखिए और अगर समानांतर क्रम में रहेगा तब होता है वन बटा आर पी इक्वल टू वन बटा आर वन प्लस वन बटा आर टू प्लस वन बटा आर थ्री. अब इसका मतलब है कि अगर श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो कुल प्रतिरोधों का योग, योग मिलेगा, नहीं बढ़ जाएगा, लेकिन समानांतर में जोड़ेंगे तो वन बटा नहीं बटा करना मतलब क्या, भाग देना, भाग देंगे तो घट जाएगा।
तो अगर मान बढ़ाना है तो हमको श्रेणी क्रम में जोड़ना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में श्रेणी क्रम है ही नहीं कहीं दिया हुआ, तो इसका आंसर याद कर लीजिएगा। अगर मान बढ़ाना है तो श्रेणी क्रम में और घटाना है तो समानांतर क्रम में, ठीक है, इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। चौथा क्वेश्चन क्या कहता है, एक ओम, दो ओम और तीन ओम के प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध का मान क्या होगा। देखिए अभी आपको फॉर्मूला बता रहे थे कि अगर श्रेणी क्रम में हम जोड़ते हैं तो समतुल्य प्रतिरोध जो आर एस होता है सभी प्रतिरोधों का समेशन होता है, यानी कि योग होता है। तो जितना भी प्रतिरोध है सबको जोड़ दीजिए, एक ओम, दो ओम और तीन ओम, तो एक दो और तीन कितना होगा, छः ओम हो जाएगा। नहीं ऑप्शन देखिए सी ए हो जाएगा सही दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच, ओम के नियम में किसका मान अचर रहता है? ऑप्शन ए है जब चालक का ताप नियत रहता है, विद्युत धारा का मान नियत रहता है, चालक और प्रवाहित विद्युत धारा का मान नियत रहता है, प्रतिरोध का मान नियत रहता है। याद रखिएगा ओम के नियम में ताप प्रतिरोध का मान नियत रहता है, यानी कि ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही, जब तापक्रम नियत रहता है। छठा क्वेश्चन है, बैटरी से प्राप्त विद्युत धारा किस प्रकार की होती है? देखिए 2011 और 20 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए बैटरी से डीसी करंट प्राप्त होता है, यानी कि बी हो जाएगा ऑप्शन सही। सरल सेल में धन ध्रुव का कार्य कौन करता है? ऑप्शन ए देखिए है लोहा, बी है चांदी, सी है कार्बन और डी है जिंक, यानी कि जस्ता। सही आंसर होगा ऑप्शन सी कार्बन। उसके बाद आठ में देखिए विद्युत हीटर विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है? देखिए ग्यारह में और पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो विद्युत हीटर जो है विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। ऊष्मीय प्रभाव मतलब विद्युत धारा का जो ऊर्जा है वो ऊष्मा में बदल जाता है, नहीं हीट में बदल जाता है, गर्म हो जाता है। विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव उसको कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नौ में क्या कहता है, किसी पदार्थ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है क्या कहलाता है? तो देखिए विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदलने वाला जो कारण है वो है प्रतिरोध, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए इसका ए हो जाएगा सही, बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। विद्युत हीटर में तार की कुंडली किस तत्व की बनी होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए चौदह में, इक्कीस में और बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नाइक्रोम है, प्लेटिनम है, लोहा है और तांबा। सही आंसर क्या हो जाएगा? नाइक्रोम हो जाएगा। विद्युत हीटर का जो तार होता है वो नाइक्रोम का बना हुआ होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ए मीटर का प्रतिरोध होगा, और ये देखिए इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। ए मीटर का प्रतिरोध होगा, देखिए छोटा, बड़ा, बहुत छोटा और इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा सी। ए मीटर का प्रतिरोध जितना छोटा होगा वो ए मीटर उतना ही अच्छा होगा। ए मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ना चाहिए, भी देखिए चौदह और पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए है समानांतर क्रम में, बी है श्रेणी क्रम में, सी है दोनों क्रम में और डी है ऊपर में। देखिए ए मीटर को विद्युत परिपथ में जो है श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे और अगर समानांतर क्रम में और वोल्ट मीटर अगर रहेगा तो उसको समानांतर क्रम में जोड़ेंगे। जैसे अगला क्वेश्चन देखिए, वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किसमें जोड़ेंगे तो समानांतर क्रम में, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा। याद रखिएगा ए मीटर को श्रेणी क्रम में, वोल्ट मीटर को समानांतर क्रम में। अगला क्वेश्चन देखिए चौदह में एक किलो बाट कितना जूल के बराबर होता है, ये देखिए चौदह में और पंद्रह में पूछा और इसी क्वेश्चन को दूसरे तरह से पूछ सकता है कि एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान होगा, यानी देखिए एक किलो बाट घंटा और एक यूनिट विद्युत ऊर्जा दोनों बराबर ही होता है। ये भी देखिए इक्कीस और बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है।
तो देखिए एक किलो वाट घंटा का मान जो है जूल में हो जाएगा तीन दशमलव छः गुना दस का पावर छः जूल, यानी कि बी हो जाएगा ऑप्शन सही। परिपथ में विद्युत धारा की माप किससे की जाती है? ऑप्शन ए देखिए वोल्ट मीटर है, बी ए मीटर है, सी गैल्वेनोमीटर है और डी इनमें से कोई नहीं है। ये देखिए पंद्रह और बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, सही आंसर इसका बी हो जाएगा ए मीटर। ठीक है, ये देखिए दोस्तों विभव एवं विभवांतर का यह सही मात्रक होता है। देखिए दोस्तों चौदह में, पंद्रह में, सोलह में, बीस में और इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको आज बताया जा रहा है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आप लोग के लिए कोई वीडियो लेकर के आएंगे और उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। विद्युत विभव और विभवांतर का यह सही मात्रक वोल्ट होता है, ऑप्शन देखिए रट लीजिए, सी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन भी देखिए तो चौदह में, उन्नीस में और इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, विद्युत फ्यूज आधारित होता है। तो विद्युत फ्यूज जो है विद्युत धारा के उसमें प्रभाव पर आधारित होता है। ठीक है, विद्युत धारा का जो उष्मा हो, जो ऊर्जा होगा वो उष्मा में बदलेगा, ज़्यादा उष्मा होगा तो विद्युत फ्यूज का जो तार रहेगा वो गल जाएगा, परिपथ टूट जाएगा और जो उपकरण है वो जलने से बच जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अठारह में क्या है, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी रहती है? देखिए इक्कीस में पूछा हुआ है, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी रहती है? ऑप्शन ए देखिए नाइट्रोजन है, बी देखिए वायु है, सी निष्क्रिय गैस है और डी हाइड्रोजन गैस है। सही क्या हो जाएगा? निष्क्रिय गैस, यानी कि ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। उसके बाद विद्युत बल्ब का तंतु यानी कि फिलामेंट बना होता है, ये भी देखिए सोलह में, इक्कीस में, तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है, जो फिलामेंट होता है, वो टंगस्टन धातु का बना होता है, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें दो चालक तार जिनके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, किसी परिपथ में पहले श्रेणी क्रम में और फिर पार्श्व क्रम यानी कि समांतर क्रम में संयोजित किए जाते हैं। श्रेणी क्रम और पार्श्व क्रम संयोजन में उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात क्या होगा? दो अनुपात एक हो जाएगा, नहीं ऑप्शन देखिए हो जाएगा बी इसका सही। इक्कीस में है जब किसी चालक से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या है? देखिए इक्कीस में बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होगा तो गतिशील कण इलेक्ट्रॉन होगा, नहीं ऑप्शन देखिए डी हो जाएगा सही। विद्युत का सबसे अच्छा चालक क्या होगा? चांदी, इसको अतिचालक भी बोलेंगे। इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तीस में कहता है कि जब एक से अधिक प्रतिरोधक श्रेणी क्रम में जुड़े हो तो तब कौन सी भौतिक राशि उनमें समान रहेगी? अब देखिए अगर श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ रहेगा तो सबसे विद्युत धारा एक ही प्रकार का जाएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन देखिए इसका हो जाएगा बी सही। ये भी देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चौबीस में देखिए है समानांतर क्रम में जुड़े तीन प्रतिरोधों आर वन, are to एवं आर थ्री का तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? देखिए समानांतर क्रम में तीन प्रतिरोध जुड़ा हुआ R one, R two, R three, इसका सूत्र होता है वन बटा आर इक्वल टू वन बटा आर वन प्लस वन बटा आर टू प्लस वन बटा आर थ्री, यानी कि ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट देखिए, विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक पूछ रहा है, ठीक है। विद्युत ऊर्जा का इसे मात्रक होगा जूल, लेकिन व्यावसायिक मात्रक जब पूछेगा तब हो जाएगा किलो वाट घंटा, यानी कि ऑप्शन देखिए हो जाएगा इसका सी सही। 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। 26 में देखिए कहता है रिहोस्टेट का उद्देश्य क्या है, इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए रिहोस्टेट जो है धारा के परिमाण को कंट्रोल करता है, कम या ज़्यादा कर सकता है, नहीं ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छः वोल्ट बैटरी को श्रेणी क्रम में जुड़े दो ओम और चार ओम के प्रतिरोध से जोड़ने पर परिपथ में धारा का मान क्या हो जाएगा। तो देखिए अगर श्रेणी क्रम में जोड़े हुए जोड़ेगा तो कुल प्रतिरोध हो जाएगा छः और छः वोल्ट का बैटरी भी लगा हुआ है, तो छः बाई छः अगर हम लोग करते हैं भी इक्वल टू आई बटा आर होता है तो एक एम्पियर इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, बी नंबर। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक पूछ रहा है, तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, वाट होता है, और अगर बड़ा मात्रक रहेगा तो किलो वाट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक पूछा तो हम लोग वाट को ही लेंगे। एक किलो वाट कितने जूल के बराबर होगा, ये क्वेश्चन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक किलो वाट जो है तीन दशमलव छः गुना दस के पावर छः जूल के बराबर होता है। इसको, इसका एक और टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ था, इसको पीछे हम लोग बताए थे। किलो वाट घंटा किसकी इकाई है, विद्युत ऊर्जा की होगी, विद्युत ऊर्जा की, यानी ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही। इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इकतीस में एक कूलम्ब विद्युत आवेश कितने प्रोटॉनों से बनता है, 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए इसका आंसर याद कर लीजिएगा, छः दशमलव दो पाँच गुना दस का पावर माइनस अट्ठारह इलेक्ट्रॉन रहे या प्रोटॉन रहे दोनों एक ही रहेगा। यहाँ पर अगर प्रोटॉन की जगह न्यूट्रॉन भी कह दे तब भी यही आंसर, सॉरी न्यूट्रॉन नहीं इलेक्ट्रॉन कह दे तब भी यही आंसर सही होगा, ठीक याद कर लीजिएगा। एक कूलम्ब विद्युत आवेश में कितना प्रोटॉन रहे, कितना आवेश रहे, कितना इलेक्ट्रॉन रहे, तीनों का आंसर डी नंबर होगा। चलिए बत्तीस में देखिए, किसी बल्ब से एक मिनट में 120 कूलम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है तो विद्युत धारा का मान क्या होगा। अब देखिए विद्युत धारा I equal to होता है Q बटा टी, ठीक है। अब Q कितना है 120 कूलम्ब और T है एक मिनट यानी कि 60 सेकेंड, तो 60 बटा एक सौ बीस कितना आएगा, दो आएगा, यानी कि दो कूलम्ब प्रति सेकेंड को हम लोग बोलते हैं एम्पियर, तो दो एम्पियर इसका आंसर होगा। तो इसको फिर से साफ से देख लीजिए, किसी बल्ब से एक मिनट में अगर 120 कूलम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है तब धारा का मान आप लोग Q equal to आई बटा टी से निकाल लीजिएगा और आएगा इसका आंसर दो एम्पियर। ये पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए तैंतीस नंबर में देखिए, कहता है एक बाह्य प्रतिरोध कैपिटल आर को एक सेल से जोड़ा गया है जिसका आंतरिक प्रतिरोध यानी सेल का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर है। बाह्य प्रतिरोध में धारा का मान अधिकतम कब होगा, जब कैपिटल आर का मान बड़ा होगा और स्मॉल आर यानी आंतरिक प्रतिरोध छोटा होगा। अब देख लीजिए कहाँ पर है, देखिए ये बी में कैपिटल आर का मान क्या है, बड़ा है किससे, आंतरिक प्रतिरोध से, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सही आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, दो प्रतिरोधों आर वन और are to को समांतर क्रम में जोड़ा गया, इस संयोजन का समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। अभी भी देखिए फॉर्मूला है, अगर दो प्रतिरोध समानांतर क्रम में जोड़ा रहेगा तो ऊपर गुना कीजिए नीचे जोड़िए, यानी देखिए ये बी नंबर, ठीक है, आर वन गुना are to बटा R one plus R two. चलिए ये हो गया। नेक्स्ट देखिए पैंतीस, एक तार जिसका प्रतिरोध आठ ओम है एक वृत्त के रूप में माना जाता है, व्यास के छोरों के बीच समतुल्य होगा। ऑप्शन ए देखिए है आठ ओम, बी है चार ओम, सी है दो ओम और डी है इनमें से कोई नहीं। तो अब देखिए इसको अगर हल कीजिएगा तो इसका आंसर सी आएगा सही, दो ओम। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि कोई प्रतिरोध हो, यदि कई प्रतिरोध समानांतर क्रम में हो तो उनका समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। देखिए तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, यदि बहुत सारा प्रतिरोध यानी कि कई प्रतिरोध समानांतर हो तब उनका समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा, एक प्रतिरोध से कम होगा, यानी ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही, प्रत्येक प्रतिरोध से कम होगा। विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक पूछा है, ऑप्शन क्या है ओम प्रति मीटर, बी है ओम मीटर, सी है ओम मीटर स्क्वायर और डी है ओम प्रति मीटर स्क्वायर। सही आंसर देखिए इसका होगा ऑप्शन बी ओम मीटर। चलिए ओम के नियम को व्यक्त नहीं करता है, ओम के नियम को व्यक्त नहीं करता, ये देखिए धारा बटा विभव इक्वल टू नियतांक, नियतांक मतलब प्रतिरोध जो रहेगा आर, यानी धारा आई बटा भी इक्वल टू आर दिया। चलिए ये हो गया। दूसरा है विभवांतर बटा धारा इक्वल टू नियतांक, यानी उल्टा कर दिया, भी बटा आई इक्वल टू आर, ठीक है। तीसरा है विभवांतर बराबर धारा गुना प्रतिरोध, यानी कि भी को जब इधर करेंगे तो भी इक्वल टू हो जाएगा आई गुना आर हो जाएगा, ठीक है। अब कहता है धारा इक्वल टू विभवांतर बटा प्रतिरोध, तो देखिए इसमें तीन तो सही है, एक इसका गलत है और उसी को हम लोग को निकालना है, तो धारा इक्वल टू विभवांतर गुना प्रतिरोध नहीं हो सकता है, ये देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा सही। इक्कीस और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, यानी कि ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देखिए, दो प्रतिरोध दो और तीन ओम समानांतर क्रम में जुड़े हैं, इन दोनों का समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। अब देखिए समानांतर क्रम में जुड़ा हुआ है और दो गो है, तो क्या बता रहे थे अभी आपको, आर वन और are to बटा R one plus R two, यानी ऊपर में गुना कीजिए नीचे जोड़िए, तो दो तिया छः बटा पाँच। अब छः बटा पाँच मतलब क्या हो जाएगा, अब क्या दिया हुआ देखिए, दो से बड़ा और तीन से छोटा, तीन से बड़ा पाँच से छोटा, पाँच के बराबर दोनों से छोटा। अब देखिए दोनों से छोटा होगा इसका आंसर, सही क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परमाणु के नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉन होता है, ऑप्शन ए है ऋणावेशित, बी है धनावेशित, सी है उदासीन और डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर को ऑप्शन सी उदासीन। अगला क्वेश्चन देखिए, एक पदार्थ को एक कूलॉम धन आवेश से आवेशित किया गया है, इस आवेशन में पदार्थ जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उसकी संख्या कितनी होगी, तो एक दशमलव छः, एक दशमलव, सॉरी, छः दशमलव दो पाँच गुना दस का पावर अठारह, नहीं ऑप्शन इसका ये हो जाएगा सही। इसका एक टाइप का क्वेश्चन और आपको आगे बताया गया था। तैंतालीस में है, परमाणु सामान्य रूप से उदासीन है, परमाणु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन एवं प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है, ऑप्शन देखिए सी होगा, ठीक याद रखिएगा। परमाणु अगर उदासीन है तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बराबर रहेगा, अगर बराबर रहेगा तब ना प्लस और माइनस दोनों मिलकर के जीरो होगा, यानी कि उदासीन हो जाएगा। चलिए चौवालीस में क्या कहता है, एक पदार्थ को धन आवेश से आवेशित किया गया है, इस पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉन की संख्या के, अब देखिए धन आवेश से आवेशित किया गया है, इसका मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉन उसमें कम रहेगा और प्रोटॉन अधिक रहेगा, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रोटॉन की संख्या के कम होती है, यानी कि ऑप्शन देखिए इसका बी हो जाएगा सही। पैंतालीस में है, एक वस्तु एक आवेशित वस्तु ए दूसरी वस्तु बी को आकर्षित करती है, वस्तु बी क्या होगी? अब देखिए ए जो है दूसरी वस्तु बी को आकर्षित कर रहा है, इसका मतलब बी भी क्या होगा, आवेशित होगा, ठीक है। यानी ऑप्शन देखिए इसका ए हो जाएगा सही, क्योंकि दोनों पर आवेश रहेगा, एक ऊपर प्लस एक ऊपर माइनस, तब नहीं आकर्षित करेगा। चलिए अगला देखिए छियालीस में है, आवेशन की क्रिया में एक पदार्थ दूसरे पदार्थ में स्थानांतरण होता है बाईस में। देखिए आवेशन की क्रिया में इलेक्ट्रॉन एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ पर जाएगा, इलेक्ट्रॉन जिस पर जाएगा वो हो जाएगा ऋणावेशित और जिससे निकलेगा वो हो जाएगा धनावेशित, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक पदार्थ को धन आवेश से आवेशित किया, किया गया है, इस आवेशन में पदार्थ का द्रव्यमान क्या होगा? देखो धन आवेश से आवेशित किया गया, इसका मतलब उससे इलेक्ट्रॉन निकल गया, इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, आप कोई भी चीज़ निकलेगा तो हल्का होगा ना, यानी कि उसका द्रव्यमान क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो देखिए क्या हो जाएगा, बिन में अंशतः घट जाती है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? ये क्वेश्चन देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, 2012 में, 15 में, 19 में, 21 में, 22 में पूछा हुआ, ठीक है। विद्युत शक्ति V square equal V square बटा आर, इसका देखिए अड़तालीस का डी ऑप्शन होना चाहिए सही, ठीक है। क्या होगा, वी स्क्वायर बटा आर हो जाएगा इसका सही ऑप्शन है आई स्क्वायर आर और I R square V I और वी स्क्वायर बटा आर. तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, वी स्क्वायर बटा आर, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा सही। इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है जिसका परिमाण है, तो देखिए इलेक्ट्रॉन पर जो ऋण आवेश होता है वो होता है माइनस एक दशमलव छः गुना दस का पावर माइनस उन्नीस कूलम, यानी कि बी हो जाएगा इसका सही। किसी संकाय का कुल आवेश नियत रहता है या क्या कहलाएगा? देखिए अब कुल आवेश नियत है, यह आवेश संरक्षण का सिद्धांत हो जाएगा ऑप्शन ए। देखिए उसके बाद नेक्स्ट देखिए, जब विद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं जिन्हें धन तथा ऋण आवेश माना गया, यह नामकरण किसने दिया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन दिया था, ठीक है, याद रखिएगा डी हो जाएगा ऑप्शन सही। यदि एक कूलम्ब आवेश एक सतह को एक सेकेंड में पार करता है तो विद्युत धारा का प्राबल्य होगा एक एम्पियर, यानी ऑप्शन देखिए हो जाएगा डी सही। तिरपन में है, और ये क्वेश्चन देखिए तिरपन का जो है इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ना चाहिए? अब देखिए ए मीटर रहेगा तो श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर रहेगा तो समानांतर क्रम में, यानी ऑप्शन हो जाएगा बी सही। अगला है वोल्ट मीटर का प्रयोग किसी विद्युतीय साधन के छोरों के बीच विभवांतर ज्ञात करने के लिए किया जाता है। वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? अब देखिए वोल्ट मीटर जो है विद्युत परिपथ में समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है, यानी कि इसका जो प्रतिरोध रहेगा वो बहुत ही अधिक रहेगा, यानी देखिए बहुत अधिक कहाँ पर है, ये ऑप्शन डी में है, तो यही हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देखिए पचपन में कहता है निम्न में से कौन ओमीय प्रतिरोध है। अब देखिए ओमीय प्रतिरोध का मतलब क्या हो गया, जो ओम के नियम का पालन करेगा, ठीक है। तो पीएन संधि जो है डायोड, ये ओम के नियम का पालन करता है, इसलिए इसको ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। एक वोल्ट होता है, एक वोल्ट क्या होता है, जूल प्रति कूलम्ब को एक वोल्ट कहते हैं, यानी कि देखिए बी नंबर हो जाएगा, ये बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये भी देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब देखिए पहला है जूल इक्वल टू वोल्ट गुना एम्पियर, दूसरा है जूल इक्वल टू कुलोम गुना वोल्ट। यही देखिए जो है कथन सही हो जाएगा, क्योंकि एक वोल्ट बराबर होता है जूलोम प्रति कूलोम, जो भी हम लोग देख रहे थे छप्पन में, एक वोल्ट किसके बराबर होता है, जूल प्रति कूलोम। तो अगर हम इस कूलोम को इधर लाएंगे तो बटा में हो जाएगा, तो जूल बटा कूलोम इक्वल टू वोल्ट हो जाएगा। तो संतावन का आपका बी हो जाएगा सही आंसर। चलिए अंठावन में देखिए क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक बाट के बराबर है, तो जूल प्रति सेकेंड बाट के बराबर होता है। जूल प्रति सेकेंड यानी कि जूल बटा सेकेंड ए हो जाएगा सही। बाईस में देखिए पूछा हुआ क्वेश्चन है, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर विद्युत विभव पाँच वोल्ट है, दो कूलोम आवेश को अनंत से इस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य डब्लू है, तो इसका मान क्या होगा। अब देखिए ये जो विभव दिया हुआ V, तो V equal to होता है डब्लू बटा क्यू। अब डब्लू पूछ रहा है तो भी गुना क्यू होगा, तो V कितना है पाँच और क्यू है दो, तो पाँच दूनी दस जूल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन देखिए हो जाएगा ए इसका सही। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, स्वतंत्र धन आवेश विद्युत क्षेत्र में गति करता है, स्वतंत्र धन आवेश विद्युत क्षेत्र में गति करेगा उच्च विभव से निम्न विभव की ओर। तो देखिए कहाँ है, पहले उच्च विभव के विद्युत क्षेत्र की ओर, उसके बाद निम्न विभव के विद्युत क्षेत्र की ओर, यानी कि हो जाएगा ऑप्शन डी सही। अगला देखिए, तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है, तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है, ऑप्शन देखिए है तार की लंबाई पर, तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, तार के पदार्थ पर, इनमें से किसी पर नहीं। देखिए तार का जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है रहो इक्वल टू होता है आर एल बटा ए। तो इसे देखिए प्रतिरोध पर भी डिपेंड करेगा, यानी पदार्थ पर, एरिया पर और लंबाई पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, बी और सी तीनों हो जाएगा सही। चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है स्वतंत्र इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण, यानी कि इसका ऑप्शन हो जाएगा ये सही। किसी विद्युत बल्ब पर 220 वोल्ट और 100 वाट अंकित है, जब इसे 110 वोल्ट पर प्रचलित, प्रचलित करते हैं तो इसके द्वारा उपभूत शक्ति कितनी होगी। देखिए 2023 और 2013 और 23 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए एक विद्युत बल्ब पर 220 वोल्ट और 100 वाट अंकित है, अब अगर इसको 110 वोल्ट पर प्रचालित करेंगे तब इसके द्वारा कितना शक्ति यानी कि P निकालना है हम लोग को। अब देखिए इसमें 100 वाट दिया हुआ है, पचहत्तर वाट दिया हुआ है, 50 वाट दिया हुआ है और 25 वाट दिया हुआ है। तो अगर हम लोग इसको सॉल्व करने जाते हैं 25 वाट मिलेगा सही आंसर डी। चौंसठ में है 100 वाट का विद्युत बल्ब अढ़ाई सौ वोल्ट के मेन में जोड़ा जाता है तो बल्ब से प्रवाहित धारा का मान क्या होगा। ये देखिए चौदह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इसका ऑप्शन देखिए जीरो पॉइंट एक एम्पियर है, जीरो पॉइंट चार एम्पियर है, बी हो जाएगा सही। 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, 100 वाट और 220 वाट के विद्युत बल्ब का प्रतिरोध क्या होगा। अब यहाँ पर देखिए वाट नहीं, यहाँ पर वोल्ट होना चाहिए था। और अगर इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो देखिए इसका जो आंसर है 900 एम्पियर, चार सौ चौरासी एम्पियर, 220 एम्पियर और ये कितना है दिया हुआ 100 ओम है, ओम है, तो सही आंसर हो जाएगा बी चार सौ चौरासी ओम। नेक्स्ट देखिए आवेश का यह सही मात्रक होता है, ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्यारह में, उन्नीस में, इक्कीस में, तेईस में पूछा हुआ। विद्युत आवेश का सही मात्रक जो होता है वो कूलॉम होता है, यानी कि डी हो जाएगा इसका सही।
सड़सठ में है प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को पांच बराबर भागों में काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर पार्श्व क्रम में संयोजित किया जाता है। यदि संयोजन का समतुल्य प्रतिरोध आर डैश है तो आर और बटा आर डैश का अनुपात क्या होगा। यानी देखिए तार के पांच टुकड़ा को बराबर काट दिया, फिर उसको जो है समानांतर क्रम में जोड़ दिया। अब जोड़ने के बाद जो पहला आर है और आर डैश जो आता है उसका अनुपात पूछेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा एक बटा पच्चीस, यानी कि ऑप्शन देखिए हो जाएगा, कहा गया ए सही हो जाएगा। किसी चालक से होकर प्रति सेकंड गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या दस हज़ार बीस है, चालक से प्रवाहित धारा का मान कितना होगा। ऑप्शन देखिए इसका डी हो जाएगा सही, सोलह एम्पियर। उनहत्तर में देखिए किसी बल्ब पर 220 वोल्ट और दो एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध कितना होगा। पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन देखिए बी 110 ओम हो जाएगा सही। खिलौने में किस सेल का उपयोग होता है? खिलौने में देखिए सूखा सेल, डेनियल सेल, सौर सेल, इनमें से कोई नहीं। 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन ए देखिए हो जाएगा सही, सूखा सेल। हमारे घर में जो विद्युत सप्लाई आता है, आपूर्ति आता है, वह ऑप्शन ए देखिए 220 वोल्ट पर दिष्ट धारा है, 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा होगा, नहीं ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। ठीक है, चौदह में बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। बहत्तर में देखिए ये क्वेश्चन चौदह में पूछा हुआ है, एक विद्युत हीटर की कुंडली जिसका प्रतिरोध साढ़े पा जिसका प्रतिरोध पचपन ओम और 220 वोल्ट के स्रोत से जोड़ी जाती है तो जो विद्युत धारा लेगी उसका मान कितना होगा, चार एम्पियर होगा, नहीं ऑप्शन ए हो जाएगा सही। समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधकों का संख्या घटने के उपरांत संयोजित प्रतिरोधक का कुल प्रतिरोध, देखिए 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन। देखिए समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधों का संख्या अगर घटाते हैं तब संयोजित प्रतिरोधों का कुल प्रतिरोध जो है वो बढ़ जाएगा, ऑप्शन देखिए इसका ए हो जाएगा सही। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखेंगे चौहत्तर में क्या पूछा है, विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है। ये 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो विद्युत ऊर्जा का जो व्यापारिक मात्रक होता है वो यूनिट होता है। ठीक है, अतिभारण यानी कि ओवरलोडिंग के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान उन्नीस में और तेईस में देखिए ओवरलोडिंग जब होगा तो विद्युत धारा का मान बहुत बढ़ जाएगा, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा सही। पचहत्तर हो गया। छिहत्तर में देखिए चालक के प्रतिरोध निर्भर नहीं करता। देखिए चालक का प्रतिरोध आर इक्वल टू होता है रहो यल बटा ए। ठीक है, उन्हीं से पूछा हुआ क्वेश्चन है। चालक की लंबाई पर तो निर्भर करेगा, लंबाई बढ़ेगा प्रतिरोध बढ़ जाएगा। अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर निर्भर करेगा, क्षेत्रफल अगर घटेगा प्रतिरोध बढ़ जाएगा। तापमान पर और चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, तापमान पर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी इसका सही। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सतहत्तर में क्या पूछ रहा है, एक कूलोम विद्युत आवेश कितने इलेक्ट्रॉन के सम्मिलित आवेश के तुल्य होता है, तो छः दशमलव दो पाँच गुना दस के पावर अठारह, ये देखिए अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बी हो जाएगा इसका सही।
क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, एक ए मीटर का परिसर यानी रेंज 0.3 एम्पियर है और इस ए मीटर की स्केल पर डिवीजनों की संख्या 30 है, तो उस ए मीटर का अल्पतमान यानी कि लीस्ट काउंट है। ये देखिए 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन इसका देखिए 0.01 एम्पियर यानी कि डी हो जाएगा सही। 79 किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करता है, ये अठारह सी में पूछा हुआ, किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करता है, चालक के लंबाई पर भी हो जाएगा, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर भी हो जाएगा, प्रकृति पर भी हो जाएगा, यानी कि डी हो जाएगा सही, इनमें से सभी। लास्ट क्वेश्चन है देखिए आज के वीडियो का दोस्तों, विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए हम किसको प्रयुक्त करेंगे, वोल्ट मीटर को प्रयुक्त करेंगे, यानी ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। तो दोस्तों क्लास टेंथ के फिजिक्स का तीसरा चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी का ऑब्जेक्टिव हम लोग समाप्त कर देंगे।
चौथा chapter magnetic effect of electric current यानी विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर देखिए। विद्युत यंत्र एमीटर के द्वारा किसी विद्युतीय साधन से प्रवाहित विद्युत धारा की माप की जाती है। एमीटर का प्रतिरोध होता है। देखिए एमीटर का प्रतिरोध बहुत अधिक होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्रायः किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है? देखिए 2014 और 21 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है इस्पात, पीतल, नरम लोहा और डी, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा? नरम लोहा। ठीक है, विद्युत चुंबक बनाने के लिए नरम लोहा का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, ये क्वेश्चन 2020 और 22 में पूछा हुआ है। विद्युत परिपथ में प्रवाहित धारा का मान मापने में प्रयुक्त यंत्र है। ऑप्शन ए देखिए है गैल्वेनोमीटर, बी है वोल्ट मीटर, सी है ए मीटर और डी है इनमें से सभी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा ए मीटर विद्युत धारा को मापने का यंत्र। चौथा है देखिए बिजली घंटी विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है? देखिए ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है उसमें प्रभाव, बी है रासायनिक प्रभाव, सी है चुंबकीय प्रभाव, डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव पर बिजली घंटी काम करेगा। पांचवा क्वेश्चन है सेल का विद्युत वाहक बल का मात्रक होता है ओम, वोल्ट, एम्पियर और कूलॉम। अब देखिए सेल का विद्युत वाहक बल जो होता है उसका मात्रक हो जाएगा वोल्ट या फिर जूल प्रति कूलॉम। याद रख लीजिएगा इसका एक मात्रक और हो सकता है जूल प्रति कूलॉम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक मीटर पर जीरो तथा दो एम्पियर के बीच बीस विभाग है, इसका अल्पतमांक है। ये क्वेश्चन देखिए बोर्ड मॉडल का है। ऑप्शन ए देखिए होगा इसका सही जीरो पॉइंट एक एम्पियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित उपकरण का एक उदाहरण क्या होगा? ऑप्शन देखिए मोटर है, डायनेमो है, बिजली की घंटी है और वोल्ट मीटर। सही आंसर क्या हो जाएगा? बिजली की घंटी यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए प्रत्यावर्ती धारा परिपथ प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम लिखिए। देखिए प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त करने के लिए डायनेमो का उपयोग किया जाएगा, यानी ऑप्शन हो जाएगा बी सही। तो दोस्तों सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको कॉपी पर नोट करते जाइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक कर दीजिए। नौवां क्वेश्चन है, टंगस्टन कितने डिग्री ताप पर पिघलता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों टंगस्टन कितने डिग्री ताप पर पिघलता है? ऑप्शन ए है तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस, बी है पंद्रह सौ बीस डिग्री सेल्सियस, सी है तीस पच्चीस डिग्री सेल्सियस और डी है दो हज़ार डिग्री सेल्सियस। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस। दसवां क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी की आवृत्ति क्या होती है? पचास हर्ज होती है। ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा डी। ग्यारह में है बारह वोल्ट विभवांतर के अधीन दो बिंदुओं के आर पार दो कूलॉम आवेश को पार करने में कितना विद्युत कार्य करना पड़ता है? देखिए बारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब देखिए विद्युत विभव जो होता है V equal to होता है डब्लू बटा क्यू, यानी कि कार्य बटा आवेश विभव। अब यहाँ कार्य पूछ रहा है तो W equal to क्या हो जाएगा? V गुना क्यू। अब V क्या है? विद्युत विभव। विद्युत विभव कितना दिया हुआ? बारह वोल्ट, तो बारह और गुना क्यू कितना है? दो, तो बारह गुना दो करेंगे तो चौबीस जूल हो जाएगा। नहीं आंसर देखिए इसका हो जाएगा सी सही। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दस ओम एवं बीस ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, समतुल्य प्रतिरोध होगा। अब देखिए श्रेणी क्रम में अगर प्रतिरोध जुड़ा हुआ रहेगा तो उसका समतुल्य प्रतिरोध होता है समेशन यानी कि कुल योग प्रतिरोध का। तो प्रतिरोध दो गो है बीस और दस, तो कितना हो जाएगा? तीस ओम हो जाएगा। ये क्वेश्चन देखिए बारे में पूछा हुआ है, सी हो जाएगा आंसर। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर यदि नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि जैसे आप लोग के लिए कोई वीडियो लेकर आएंगे उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तेरह में है ओम के नियम का गणितीय रूप है। देखिए ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ओम के नियम का गणितीय रूप देखिए I equal to V into R दिया हुआ है, आई बराबर भी बटा आर दिया हुआ, तो सही आंसर तो बी हो जाएगा, I equal to भी बटा आर, या फिर इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं भी इक्वल टू आई गुना आर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए विद्युत मोटर बदलता है, ये बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। विद्युत मोटर बदलता है तो विद्युत मोटर क्या करता है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। नहीं, विद्युत मोटर जो है विद्युत ऊर्जा को कोई भी यंत्र आप उससे चला सकते हैं, तो विद्युत मोटर जो है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का काम करेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, विद्युत धारा के कारण किसी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय बल क्षेत्र की दिशा दी जाती है। ओम के नियम द्वारा, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम द्वारा, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम द्वारा और मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम द्वारा। अब देखिए चुंबकीय बल का अगर दिशा पूछेगा तब होगा फ्लेमिंग के वाम हस्त के नियम द्वारा, लेकिन यहाँ चुंबकीय बल क्षेत्र की दिशा पूछे तो चुंबकीय बल क्षेत्र की दिशा मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से निकालता है, यानी ऑप्शन डी हो जाएगा सही। तो बल का दिशा पूछेगा फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम लगाएगा, क्षेत्र का दिशा पूछेगा तो मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम लगाइएगा। विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर काम करता है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्यारह में, चौदह में, पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, विद्युत धारा के किस प्रभाव पर काम करेगा विद्युत फ्यूज? तो उष्मीय उष्मीय प्रभाव पर करता है। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही इसका।
सत्रह में है चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा दी जाती है। ओम के नियम से, फ्लेमिंग के वामहस्त नियम से, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम से, मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से। देखिए इसके पहले भी इस तरह का एक क्वेश्चन आया था, उसमें चुंबकीय क्षेत्र का दिशा पूछ रहा था, तो क्या हुआ था, मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम। इसमें बल पूछ रहा था, तो बल में क्या लिखाएंगे, फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम लगाएंगे, याद रखिएगा। बल के लिए फ्लेमिंग का हस्त नियम और क्षेत्र के लिए मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोर्ड मॉडल और सोलह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, देखिए विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। ऑप्शन देखिए डी मार दीजिएगा फटाक से सही हो जाएगा। अठारह में है भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति है, देखिए बाईस में पूछा हुआ है। तो भारत में जो प्रत्यावर्ती धारा आता है हमारे घरों में वो पचास हर्ज का आता है, ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन किसी लंबे विद्युत धारा तार के निकट चुंबकीय क्षेत्र का सही वर्णन करता है? ऑप्शन ए है चुंबकीय क्षेत्र की रेखाएं तार के लंबवत होती है, ऑप्शन बी है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं तार के समानांतर होती है, ऑप्शन सी है चुंबकीय क्षेत्र की संकेंद्रीय बल रेखाएं का केंद्र तार होता है। सही आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन सी है दोस्तों, तो इसको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, ये दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक विद्युत सेल धारा प्राप्त करने पर इसके सिरों के बीच विभवांतर का मान होता है। ऑप्शन ए है विद्युत वाहक बल से अधिक, ऑप्शन बी है विद्युत वाहक बल से कम, और ऑप्शन सी है विद्युत वाहक बल से दो गुना, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए सेल के प्राप्त जो विभवांतर होगा वो विद्युत वाहक बल से थोड़ा सा कम होगा, नहीं ऑप्शन हो जाएगा बी सही। डायनामो से कैसा धारा प्राप्त होता है, प्रत्यावर्ती दिष्ट दोनों इनमें से कोई नहीं। देखिए ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, डायनामो से प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त होता है, यानी कि एसी करंट प्राप्त होता है। चलिए तेईस में देखिए, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र, देखिए परिनालिका के भीतर अगर चुंबकीय क्षेत्र बोलेगा तब शून्य हो जाएगा, ए, नहीं सॉरी, परिनालिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र पूछेगा तब शून्य हो जाएगा, भीतर पूछ रहा है तो यहाँ पर क्या कहता है कि सभी बिंदुओं पर समान होता नहीं, ऑप्शन देखिए डी हो जाएगा सही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिम की ओर प्रक्षेपित कोई धनावेशित कण यानी अल्फा कण किसी चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर विक्षेपित हो जाता है, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगा। देखिए ये आ, कितना है, दो हज़ार बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसमें देखिए मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम आप लगाइएगा तो इसका आंसर जो आपको मिलेगा ऊपरीमुखी यानी कि आउट बार्ड मिलेगा, ऑप्शन देखिए हो जाएगा डी इसका सही। चलिए नेक्स्ट देखिए पच्चीस में तांबे की तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रही है, किसी कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होता है। दो हज़ार उन्नीस से पूछा हुआ क्वेश्चन है, देखिए दो दिया हुआ है, एक दिया हुआ, आधे दिया और एक चौथाई दिया हुआ, तो सही आंसर हो जाएगा एक, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, एक दो और तीन ओम के प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में बारह वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है तो परिपथ में धारा का मान क्या हो जाएगा। देखिए श्रेणी क्रम में तीन प्रतिरोध जुड़ा हुआ है तो सबसे पहले समतुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो कुल प्रतिरोधों का योग होगा, यानी कि कुल प्रतिरोध हो जाएगा एक और दो तीन और तीन छः हो जाएगा, तो कुल प्रतिरोध यानी कि आर मान लीजिए कि छः हो गया और बारह वोल्ट का बैटरी लगा यानी कि भी दिया हुआ कितना बारह, और आई पूछ रहा है तो I equal to क्या होता है, भी बटा आर होता है, क्या होता है भी बटा आर, तो भी कितना है देखिए छः भी है देखिए बारह वोल्ट, तो बारह और बटा आर कितना आया है छः, तो बारह बटा छः करेंगे तो कितना आ जाएगा दो आ जाएगा, नहीं इसका जो आंसर होगा वो होगा दो एम्पियर, यानी कि बी हो जाएगा सही। उसके बाद कहता है सताईस में किसी उपकरण में धन यानी प्लस और ऋण यानी कि माइनस का चिन्ह नहीं होता है। ऑप्शन ए है सेल में, सेल में तो होगा। ऑप्शन बी है देखिए वोल्ट मीटर में, इसमें भी होगा, एमीटर में होगा, कुंडली में। ये देखिए ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। ये देखिए कितना में है, तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चुंबकीय सुई पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के कारण स्थित होता है उत्तर दक्षिण दिशा में, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर दक्षिण की दिशा में। ठीक है, जब किसी सुचालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो तार के चारों ओर उत्पन्न हो जाता है। देखिए याद कीजिएगा, अगर किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होगा तो उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, यानी ऑप्शन जो है दोस्तों ये हो जाएगा सही। इसके बाद हम लोग जब ऑब्जेक्टिव पांचों चैप्टर का खत्म हो जाएगा तो आप लोग के लिए ऑब्जेक्टिव का टेस्ट सीरीज भी लाएंगे, इसलिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और बेल आइकन जरूर दबा दिए। चलिए तीस में क्या है, यदि दो समांतर धारावाही तार के निर्वात में एक मीटर की दूरी पर रखे हों तथा उनमें से एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो तो उनके बीच प्रति एकांक लंबाई पर लगने वाला बल होगा। देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दो गुना दस के पावर माइनस सात न्यूटन। चुंबकीय ध्रुव की प्रबलता का एस I मात्रक पूछ रहा है। ठीक है, चुंबकीय ध्रुव की प्रबलता का एस I मात्रक ऑप्शन ए देखिए न्यूटन प्रति मीटर एम्पियर मीटर, ये देखिए सही हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, चुंबकीय ध्रुव का प्रबलता का मात्रक हो जाएगा एम्पियर मीटर। विद्युत मोटर की क्रिया का व्यवहारिक उपयोग है। विद्युत मोटर की क्रिया का व्यवहारिक उपयोग है ऑप्शन ए देखिए विद्युत, ऑप्शन ए है चुंबक पर विद्युत धारा के प्रभाव, बी है विद्युत धारा पर चुंबक के प्रभाव, सी है विद्युत धारा के चुंबक के प्रभाव, डी है विद्युत धारा का उसमें प्रभाव। सही आंसर क्या हो जाएगा विद्युत धारा का चुंबक के प्रभाव का। तो इसमें है विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? देखिए चौदह में, उन्नीस में, बाईस, बीस में और तेईस में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए चार साल ये पूछा हुआ है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज जो है फैराडे ने किया था, नहीं ऑप्शन देखिए हो जाएगा इसका ये सही। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, विभवांतर मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं? दो हज़ार दो हज़ार सोलह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। विभवांतर मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं? ऑप्शन ए देखिए है एमीटर, बी है वोल्ट मीटर, सी है गैल्वेनोमीटर और डी है पोटेंशियोमीटर। अब देखिए विभवांतर को मापने के लिए पोटेंशियोमीटर का उपयोग करते हैं, यानी इसका देखिए ऑप्शन हो जाएगा डी। शक्ति का एसआई मात्रक देखिए तेरह में और सोलह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो विद्युत शक्ति का जो एसआई मात्रक होगा वो हो जाएगा बाट, यानी ऑप्शन देखिए इसका हो जाएगा सी सही। उसके बाद छत्तीस में पूछ रहा हुआ उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है कहलाता है। देखिए बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलेगा? मोटर बदलेगा, नहीं ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। सैंतीस में पूछ रहा है एक जूल में कितनी कैलोरी होती है? एक जूल में कितनी कैलोरी होती है? ऑप्शन ए देखिए दिया हुआ zero point two two option B है zero point two zero option C है zero point एक आठ और ऑप्शन डी है zero point two four, option D हो जाएगा सही। डायनेमो परिवर्तित करता है, इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। डायनेमो क्या करता है परिवर्तित? देखिए यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, यानी कि ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायनेमो परिवर्तित करेगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, और मोटर रहेगा तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। नेक्स्ट देखिए डायनेमो में वही क्वेश्चन को थोड़ा दूसरे तरीके से पूछा है। डायनेमो में यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है, नहीं ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? ऑप्शन देखिए ये बीस में पूछा हुआ है। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का खोज किया था ऑर्स्टेड ने। उसके बाद देखिए इकतालीस में है विद्युत धारा उत्पन्न करने वाले युक्ति को कहते हैं। ये देखिए बारह और चौदह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो विद्युत धारा उत्पन्न करने वाले युक्ति को हम लोग क्या बोलेंगे? जनित्र बोलेंगे, नहीं जनरेटर बोलेंगे। विद्युत चुंबकीय की प्रेरण की घटना किसी वस्तु को आवेशित करने की प्रक्रिया है। बी है किसी कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने की प्रक्रिया है। किसी विद्युत मोटर की कुंडली में घूर्णन करने की प्रक्रिया है। कुंडली तथा चुंबक के बीच अपेक्षित गति के कारण कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न करने की प्रक्रिया। तो ऑप्शन देखिए डी हो जाएगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। विद्युत चुंबक के प्रेरण में क्या होगा? किसी कुंडली और चुंबक के बीच अपेक्षित गति होगा और उसमें धारा प्रवाहित हो जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन देखिए तैंतालीस में कहता है विद्युत जनित्र का सिद्धांत आधारित है। विद्युत जनित्र का सिद्धांत किस पर आधारित है? विद्युत चुंबक के प्रेरण पर, सी हो जाएगा सही इसका ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौवालीस में क्या कहता है, किसी एसी जनित्र तथा डीसी जनित्र में एक मूलभूत यंत्र यह है कि एसी जनित्र में अस्थायी विद्युत चुंबक होता है जबकि डीसी मोटर में अस्थायी चुंबक होता है। चलिए ठीक है, बी में क्या है, एसी जनित्र उच्च वोल्टता का जनन करता है। सी में है एसी जनित्र उच्च वोल्टता का जनन करता है। देखिए जो बी और सी है दोनों ऑप्शन एक ही दे दिया है। उसके बाद डी ऑप्शन में क्या है, एसी जनित्र सर्प वलय होते हैं जबकि डीसी जनित्र में दिक परिवर्तक होता है। तो इसका सही आंसर देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा सही। एसी जनित्र में सर्पी वलय होते हैं जबकि डीसी जनित्र में दिक परिवर्तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पैंतालीस में, लघु पथन के समय विद्युत धारा का मान। देखिए पंद्रह में, बारह में, तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। लघु पथन के समय जो है धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है, नहीं ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक ओम, दो ओम, तीन ओम के तीन प्रतिरोधक को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे समतुल्य प्रतिरोध। याद रखिएगा अगर प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है तो समतुल्य प्रतिरोध कुल प्रतिरोधों का योगफल होता है, यानी कि एक दो तीन जोड़ेंगे तो छः ओम आ जाएगा, नहीं ऑप्शन देखिए इसका डी हो जाएगा सही। सैंतालीस में देखिए ओम के नियम को परिभाष परिभाष परिभाषित करने में किसका मान अचर रहता है। ओम के नियम को परिभाषित करने में ताप जो है कांस्टेंट रहता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी सही। किसी चालक से दो मिनट तक एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर आवेश का मान कितना होगा। अब देखिए I equal to होता है क्यू बटा टी, यानी आवेश अगर पूछ रहा है तो धारा गुना समय करना पड़ेगा। अब धारा कितना है, धारा है एक एम्पियर, ठीक है, और समय है दो मिनट, दो मिनट को बदलिए सेकेंड में तो 120 सेकेंड, तो 120 गुना एक करेंगे तो 120 कूलम हो जाएगा, यानी ऑप्शन देखिए इसका बी हो जाएगा सही, ठीक है। तो दो मिनट तक एक एम्पियर का धारा प्रवाहित करने पर कितना आवेश होगा, दो एक सौ बीस कूलम हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए उनचास में एक ओम और दो ओम के प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में छः वोल्ट की बैटरी से जोड़ने पर परिपथ में धारा का मान कितना होगा। अब देखिए श्रेणी क्रम में जुटा हुआ तो पहले समतुल्य प्रतिरोध निकालेंगे, यानी कुल प्रतिरोधों का योग, तो दो और एक तीन हो जाएगा और छः वोल्ट, तो छः बटा तीन करेंगे कितना हो जाएगा, दो एम्पियर, यानी कि ऑप्शन देखिए हो जाएगा बी सही। ये ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। पचास में है किसी प्रोटॉन का निम्नलिखित में से कौन सा गुण किसी चुंबकीय क्षेत्र में मुक्त गति के समय परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन ए देखिए द्रव्यमान, बी है चाल, सी है वेग और डी है संवेग। तो सही आंसर इसका देखिए हो जाएगा ऑप्शन सी वेग। नेक्स्ट देखिए इक्यावन में किसी चालक के छोरों के बीच विभवांतर भी प्रतिरोध आर एवं प्रवाहित धारा आई के बीच संबंध। देखिए चौदह में, उन्नीस में और उन्नीस में, ये उन्नीस में एनुअल और कंपार्टमेंटल यानी कि तीन बार ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए I equal to are बटा भी दिया हुआ है, बी में I equal to आई बटा भी दिया हुआ, सी में आर इक्वल टू भी बटा आई दिया हुआ और डी में से कोई नहीं। तो सही आंसर इसका देखिए ऑप्शन सी हो जाएगा सही, आर इक्वल टू भी बटा आई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बावन में है ही किसी चालक का प्रतिरोधकता का मात्रक है। देखिए ये चौदह में पूछा हुआ, तो चालक के प्रतिरोधकता का मात्रक ओम मीटर होता है, यानी कि ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। ओम के नियम से ऑप्शन ए देखिए दिया हुआ आई समानुपाती वन बटा भी, भी दिया हुआ है आई समानुपाती भी, सी दिया हुआ है भी समानुपाती वन बटा आई और डी दिया हुआ है भी बराबर आई। सही आंसर क्या हो जाएगा, I equal I समानुपाती भी। ओम का नियम है, देखिए कि इसमें पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ओम का नियम देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से आई समानुपाती भी होता है ना, तो I equal to V into R हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए भी दिया हुआ है तो भी इक्वल टू क्या हो जाएगा, भी इक्वल टू आई बटा आर, तो भी इक्वल टू आई बटा आर किसमें है, देखिए बी में है, तो बी हो जाएगा इसका सही आंसर। पचपन नंबर में देखिए किसी विद्युत धारावाही चालक तार द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निर्धारित करने के लिए में से कौन सहायक है। देखिए अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का दिशा मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से निकलेगा। इसमें देखिए दक्षिण हस्त अंगुष्ठा नियम दिया हुआ है, मैक्सवेल का वाम हस्त नियम, फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम, इनमें से सभी। देखिए चुंबकीय क्षेत्र का दिशा निर्धारित करने के लिए मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम होना चाहिए, नहीं दिया हुआ है इसमें।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे छप्पन में, किसी प्रोटॉन का निम्नलिखित में से कौन सा गुण किसी चुंबकीय क्षेत्र में मुक्त गति करते समय परिवर्तित नहीं होता है। और अठारह का सी में देखिए वेग इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। किसी प्रारूपी सौर सौर सेल कितने विद्युत विभवांतर विकसित कर सकते हैं? देखिए अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एक प्रारूपी सौर सेल कितना विद्युत विभवांतर विकसित कर सकता है? ऑप्शन ए देखिए जीरो पॉइंट फाइव वोल्ट से एक वोल्ट तक, दो से अढ़ाई वोल्ट तक, ये ऑप्शन देखिए आपका बी हो जाएगा सही, दो से अढ़ाई वोल्ट तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बाएं हाथ की तर्जनी संकेत करती है। ये देखिए उन्हीं से पूछा हुआ क्वेश्चन। देखिए फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बाएं हाथ का जो तर्जनी है वो किसको संकेत करती है ये बताना है। ऑप्शन ये देखिए चालक पर आरोपित विद्युत वाहक बल की दिशा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये क्या दिया हुआ है, चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा बी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। अगला देखिए उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संबंध सही है? V इक्वल टू आई बटा R, V equal to R बटा I, V equal to I R. नहीं, ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये भी उन्नीस में ही पूछा हुआ है, विभक्त भल विभक्त वलय यानी रिंग का उपयोग किस उपकरण में किया जाता है? ऑप्शन ए है देखिए विद्युत मोटर, बी है विद्युत जनित्र, सी है एमीटर और डी है गैल्वेनोमीटर। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विद्युत मोटर में। इकसठ नंबर में बारह वोल्ट विभवांतर को किन्हीं दो बिंदुओं के बीच दो कूलम आवेश को ले जाने में कितना कार्य करना होगा? ये बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए V इक्वल टू होता है डब्लू बटा क्यू, यहाँ पर कार्य पूछ रहा है तो डब्लू बराबर क्या हो जाएगा V गुना क्यू, तो V कितना है बारह और क्यू है दो, तो बारह दूनी चौबीस, यानी कि डी डी नंबर इसका हो जाएगा सही चौबीस जूल। तो दोस्तों क्लास टेंथ के फिजिक्स का चौथा अध्याय विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट। ऊर्जा के स्रोत यानी सोर्सेस ऑफ एनर्जी। जी हाँ दोस्तों, क्लास टेंथ के फिजिक्स का ये लास्ट चैप्टर है, पांचवा चैप्टर ऊर्जा के स्रोत। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। पहला, जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? देखिए ये 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए तापीय ऊर्जा है, नाभिकीय ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है और स्थितिज ऊर्जा है। तो देखिए जल विद्युत संयंत्र जो है जल की स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, यानी ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। दूसरा क्वेश्चन देखिए, प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? देखिए बाईस में और तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कोयला, पानी, वायु और सूर्य प्रकाश। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य प्रकाश। तीसरा क्वेश्चन देखिए, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है, बोर्ड मॉडल और 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हीलियम, क्रोमियम, यूरेनियम और एल्यूमिनियम। तो देखिए नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए यूरेनियम ये 92 और 235 वाला होता है, तो इसका देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? यूरेनियम 235। चलिए ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। ये भी देखिए दोस्तों तेरह और उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन, इसलिए आपको बता रहा हूँ सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप रख लीजिए। ऑब्जेक्टिव है, ऑप्शन देख लेते हैं चार का, O two, N H three, C O two और एन टू। सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ओ टू। ग्लोबल वार्मिंग के लिए सी ओ टू गैस जो है वो उत्तरदायी होगा। पांचवा क्वेश्चन है, गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं? ऑप्शन देख लीजिए, धूप वाले दिन, बादलों वाले दिन, गर्म दिन और वायु पवनों वाले दिन। ऑप्शन हो जाएगा बी सही। और ये क्वेश्चन देखिए बारह और बीस में पूछा हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे छः में क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? ये भी क्वेश्चन देखिए बारह में पूछा हुआ है। लकड़ी, गोबर गैस, नाभिकीय ऊर्जा और कोयला। तो देखिए जैव मात्रा ऊर्जा लकड़ी भी हो जाएगा, गोबर गैस भी हो जाएगा और कोयला भी हो जाएगा। तो नाभिकीय ऊर्जा जो है ये नहीं में आएगा, नहीं ऑप्शन सी हो जाएगा सही। सातवां है, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? ये भी क्वेश्चन देखिए बाईस में पूछा हुआ है। बायोगैस, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और कोयला। देखिए बायोगैस इसका सही आंसर होगा ए, ठीक है। आठ में देखिए ईंधन है, ऑप्शन ए देखिए है सी एन जी, बी है एल पी जी, सी है लकड़ी और डी इनमें से सभी। तो सभी देखिए हो जाएगा, एल सी एन जी जो है, एल पी जी जो है और लकड़ी तीनों ईंधन के रूप में उपयोग होता है। ये भी बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नौ में, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण। ये देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। पेट्रोलियम, कोयला, सी में है ए और बी दोनों, यानी पेट्रोलियम और कोयला, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको देखिए मालूम होना चाहिए जीवाश्म ईंधन जो है पेट्रोलियम और कोयला दोनों आ जाएगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों सही। चलिए दस में कहता है उत्तम ऊर्जा का स्रोत हुआ है, ऑप्शन देख लेते हैं पहले, ये बाईस में पूछा हुआ है। अब देखिए ए जो सरलता से सुलभ हो सके, जो प्रति एकांक आयतन अथवा प्रति एकांक द्रव्यमान में अधिक कार्य करे, जिसका भंडारण और परिवहन आसानी हो। अब देखिए अगर उत्तम ऊर्जा का बात करेंगे तो ये तीनों होना चाहिए, यानी ऑप्शन देखिए क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे ग्यारह, जितने ऊर्जा स्रोत हम उपयोग में लाते हैं उनमें से अधिकांश सौर ऊर्जा को निरूपित करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा स्रोत अंततः सौर ऊर्जा से व्युत्पन्न नहीं है? ऑप्शन ए देखिए है भूतापीय ऊर्जा, बी है पवन ऊर्जा, सी है नाभिकीय ऊर्जा और डी है जैव मात्रा। सही आंसर क्या हो जाएगा देखिए भूतापीय ऊर्जा। और ये क्वेश्चन देखिए 2020 में पूछा हुआ है। 2014 और 23 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है? जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है? ऑप्शन ए देखिए है नाभिकीय संलयन, बी है चंद्रमा, सी है सूर्य और डी है इनमें से कोई। तो जीवाश्म ईंधन का जो कि इसमें वास्तविक स्रोत जो है वो डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं।
क्योंकि जीवाश्म ईंधन जो है जैव मात्रा से प्राप्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तेरह में, जीव द्रव्यमान मात्रा, जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन नहीं है? देखिए चौदह और बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। पेट्रोलियम भी हो जाएगा, बायोगैस भी हो जाएगा, कोयला भी हो जाएगा, नाभिकीय ऊर्जा आदि, ये देखिए सी हो जाएगा सही। उसको चौदह में निम्नलिखित में से कौन बायोगैस ईंधन स्रोत नहीं है? ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है? लकड़ी भी हो जाएगा, गोबर गैस भी हो जाएगा, कोयला भी हो जाएगा, नाभिकीय ऊर्जा, इसका भी सही आंसर होगा सी। चलिए पंद्रह में देखिए, हल्के नाभिकों को मिलाकर उनसे भारी नाभिक बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? संलयन, विखंडन, विलयन और इनमें से कोई नहीं। देखिए हल्के नाभिक मिलकर के भारी नाभिक बनाएगा यानी कि संलयन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग सोलह में, क्राफ्ट और वाल्टन ने सन 1932 में त्वरित प्रोटॉन को लिथियम पर बमवर्षित कर एक कण की खोज की जो नाभिकीय अभिक्रिया, ये देखिए लिथियम दिया हुआ है प्लस हाइड्रोजन बनाता है बेरियम और फिर ये बदलता है ए प्लस हीलियम और प्लस ऊर्जा में। तो ए के स्थान पर क्या होना चाहिए? अब देखिए न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, बीटा कण है और अल्फा कण। अब देखिए यहाँ पर देखिए ये जो बेरियम है उसका परमाणु संख्या चार है और यहाँ पर देखिए हीलियम का परमाणु संख्या दो है, जिसका मतलब यहाँ पर जो है एक अल्फा कण निकलेगा, क्योंकि अल्फा कण के पास चार्ज दो होता है और द्रव्यमान चार होता है। तो यहाँ पर अगर अल्फा कण आ जाएगा तो दो और दो चार हो जाएगा और चार और चार आठ हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा डी सही। सूर्य की ऊर्जा का आधार नाभिकीय संलयन है जिसमें हाइड्रोजन बदलती है, तो हाइड्रोजन जो है हीलियम में बदलता है, याद रखिएगा ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। नाभिकीय संलयन है होगा किसका? सूर्य का ऊर्जा, एक ऑब्जेक्टिव तो ये बन जाएगा। दूसरा है नाभिकीय संलयन में क्या होगा? हीलियम बनेगा। अठारह में है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत का एक उदाहरण क्या है? ऑप्शन ए देखिए दिया हुआ है सौर ऊर्जा, बी है विद्युत ऊर्जा, सी है नाभिकीय ऊर्जा और डी है भूतापीय ऊर्जा। क्या हो जाएगा? सौर ऊर्जा हो जाएगा सही। ईंधन से ऊर्जा को किस प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है? ऑप्शन ए है देखिए दहन, बी है रासायनिक अभिक्रिया, सी है मंदन और डी है स्थित ऊर्जा। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा दहन। बीस में है नाभिकीय ऊर्जा किस प्रकार उत्पन्न होती है? नाभिकीय ऊर्जा किस प्रकार उत्पन्न होती है? सत्रह नंबर नंबर क्वेश्चन देखिए आपको बता रहे थे नाभिकीय ऊर्जा जो है नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, सौर ऊर्जा और भूतापीय ऊर्जा। सही आंसर हो जाएगा नाभिकीय विखंडन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि इसमें सौर सेल सौर ऊर्जा को रूपांतरित करता है। सौर सेल सौर ऊर्जा को रूपांतरित करता है विद्युत ऊर्जा में। ऑप्शन देखिए हो जाएगा डी सही है कि इसमें पूछा हुआ क्वेश्चन था। पवन ऊर्जा के क्षेत्र में कौन सा देश अग्रणी है? ऑप्शन देखिए भारत है, पाकिस्तान है, जर्मनी है और रूस है। सही आंसर क्या हो जाएगा? जर्मनी हो जाएगा, सी हो जाएगा सही। तेईस में है ईंधन से ऊर्जा किस प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न किया जाता है? तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है रासायनिक, मंदन, दहन, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा बी दहन।
उसके बाद चौबीस में है, आप कचरा को निपटाने की समस्या से कम करने में क्या योगदान कर सकते हैं? ऑप्शन ए है गलत आदतों एवं इस्तेमाल के तरीकों में बदलाव लाकर, बी है अच्छी सफाई करना, सी है दूसरों पर निर्भर रहना, डी कोई नहीं। सही आंसर ये हो जाएगा ए, गलत आदतों एवं इस्तेमाल के तरीकों को बदलाव में लाकर। गोबर गैस संयंत्र से प्राप्त बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? अगला क्वेश्चन देखिए पच्चीस में है, गोबर गैस संयंत्र से प्राप्त बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? ब्यूटेन है, इथेन है, मीथेन है या प्रोपेन है? सही आंसर हो जाएगा मीथेन, सी। याद रखिएगा बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? मीथेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत का एक उदाहरण। देखिए ये तेईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कोयला या पेट्रोलियम, बी है पेट्रोल, सी है सीएनजी और डी है कोई नहीं। तो इसका सही आंसर देखिए हो जाएगा ऑप्शन ए, कोयला या पेट्रोलियम। चलिए सत्ताईस में क्या कहता है, अनवीकरणीय ऊर्जा है। ऑप्शन ए है महासागरीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, कोयला से प्राप्त ऊर्जा और डी है पवन ऊर्जा। देखिए ये, बाईस में है तो कोयला से प्राप्त ऊर्जा क्या है? अनवीकरणीय। नेक्स्ट क्या है अट्ठाईस में, ऊर्जा के दो अनवीकरणीय स्रोत है। देखिए जैव मात्रा और पेट्रोलियम हो गया, गोबर गैस तथा जैव मात्रा हो गया, कोयला तथा पेट्रोलियम हो गया। तो कोयला और पेट्रोलियम क्या हो जाएगा? दो अनवीकरणीय है ना। कोयला से जो ऊर्जा मिल जाएगा वो भी समाप्त हो जाएगा, पेट्रोलियम से भी जो होगा ऊर्जा समाप्त हो जाएगा, तो ये अनवीकरणीय में आ जाएगा। उनतीस में है महासागरों, महासागर तरंगों की ऊर्जा से उचित मूल्य पर विद्युत उत्पादन के लिए वही स्थान उपयुक्त माने जाते हैं जहां तट पर एक किलोमीटर लंबाई में आपतित सागरीय ऊर्जा दर कम से कम। ऑप्शन ए है चालीस मेगावाट हो, बी है पंद्रह किलो जूल प्रति सेकेंड हो, बीस मेगावाट हो, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए चालीस मेगावाट। तीस में देखिए सागरीय तापीय ऊर्जा संयंत्र प्रणाली में प्रचालन के लिए प्रति हजार मीटर पर ताप का अंतर कम से कम होना चाहिए। ठीक है, ये 20 डिग्री सेल्सियस देखिए इसका सही आंसर होगा सी। इकतीस में देखिए पूछा हुआ एक मिली एम्पियर बराबर होता है। इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये, एक मिली, देखिए मिली का मान दस पे पावर माइनस तीन होता है और एम्पियर, तो ऑप्शन देखिए क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा दस पे पावर माइनस तीन एम्पियर। एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा है। अब देखिए माइक्रो का मान होता है दस पे पावर माइनस छः और फिर एम्पियर होता है कैपिटल एस से, तो दस पे पावर माइनस छः एम्पियर देखिए बी हो जाएगा सही, ये भी बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तैंतीस में है एक किलोग्राम लकड़ी के भंजक आसवन से प्राप्त चारकोल का द्रव्यमान होता है, ये zero point two five K G होगा, यानी कि ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, घरों में एलपीजी जो प्रयुक्त होता है उसका मुख्य घटक क्या है? बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ब्यूटेन हो जाएगा उसका सही आंसर ऑप्शन ए। दिल्ली परिवहन की बसों में प्रयुक्त सीएनजी का मुख्य घटक क्या है? मीथेन हो जाएगा सही ऑप्शन बी दोस्तों। छत्तीस में है किसका ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा है? किसका ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा है? गोबर के उपले, गोबर गैस, एलपीजी या लकड़ी। तो किसका ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा होगा? एलपीजी गैस का होगा, सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सैंतीस में, सूर्य से जो प्रकाश ऊर्जा विकिरित होता है उस ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य से जो प्रकाश ऊर्जा विकिरित होता है उसका स्रोत क्या है? हाइड्रोजन से हीलियम का नाभिक संलयन होगा ये। तो यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन नाभिकों का संलयन, ये देखिए ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही। पवन ऊर्जा, पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितना होना चाहिए? चौदह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम होनी चाहिए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, यानी ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सही। उनचालीस में है सौर ऊष्मक का मान लगभग है। ऑप्शन ए देखिए एक दशमलव चार किलो बाट पर मीटर स्क्वायर, ऑप्शन बी है सौ बाट प्रति मीटर स्क्वायर, ऑप्शन सी है एक बाट पर मीटर स्क्वायर, ऑप्शन डी है एक दशमलव चार बाट प्रति किलोमीटर स्क्वायर। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। चालीस में है पवन चक्की के कार्य करने हेतु आवश्यक पवन का वेग है। देखिए उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, इसका आंसर होगा बी। ऊर्जा के गैर पारंपरिक स्रोत हैं कोयला, पेट्रोलियम, पवन ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सी, पवन ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बयालीस में कहता है नाभिकीय श्रृंखला अभिक्रिया को क्रांतिक बनाने के लिए नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र का क्रोड में सही स्थान तक घुसाए जाने वाले क्षर हो सकते हैं, कैडमियम या बोरॉन का होगा। ऑप्शन देखिए ए हो जाएगा सही। नेक्स्ट देखिए तैंतालीस में यूरेनियम दो सौ उनचालीस है और यूरेनियम दो सौ पैंतीस है, दोनों के नाभिक में विखंडन हो सकता है। ऑप्शन ए देखिए द्रुतगामी न्यूट्रॉनों की टक्कर से, बी है मंदगामी न्यूट्रॉनों की टक्कर से, सी है अल्फा कण के टक्कर से और डी है इलेक्ट्रॉन के टकराने से। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मंदगामी न्यूट्रॉनों के टक्कर से। चौवालीस में है गामा किरण की आवृत्ति एक्स किरण की आवृत्ति और ऑप्शन है के बराबर होती है, से कम होती है, से अधिक होती है, के साथ कोई संबंध नहीं रखता। तो देखिए गामा किरण का जो आवृत्ति होगा वो एक्स किरण की आवृत्ति से अधिक होगा, यानी ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही। चलिए पैंतालीस में है प्राकृतिक से प्राप्त यूरेनियम दो सौ पैंतीस तथा यूरेनियम दो सौ अड़तीस की प्रतिशत मात्रा होती है। ऑप्शन ए देखिए है जीरो पॉइंट सात कौमा निन्यानवे दशमलव तीन, तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। सूर्य पर सूर्य ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत है। सूर्य जो है ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत है, तो सूर्य से यह ऊर्जा विकृत होता है सूर्य के अंदर नाभिक के संलयन अभिक्रिया से, यानी ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। सैंतालीस में यूरेनियम बिरानवे दो सौ पैंतीस की नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या होगा। अब देखिए प्रोटॉन तो यही बिरानवे हो जाएगा और बिरानवे में से दो सौ पैंतीस घटा दीजिएगा तो ये एक सौ तैंतालीस आएगा, यही आपका देखिए ऑप्शन सी हो जाएगा सही, ठीक है, यानी कि बिरानवे प्रोटॉन और एक सौ तैंतालीस न्यूट्रॉन, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखिए, सी ट्वेल्व यानी कार्बन बारह परमाणु द्रव्यमान का बारहवां भाग एकीकृत परमाणु द्रव्यमान मात्रक यानी यूनिफाइड ए एम यू कहलाता है, जिसका मान होता है एक दशमलव छः गुना दस पे पावर माइनस छब्बीस के जी, बी है नौ दशमलव एक गुना दस पे पावर माइनस इकतीस के जी, सी है एक दशमलव छः गुना दस का पावर माइनस उन्नीस के जी और डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस छब्बीस के जी। यूरेनियम 235 की कम से कम मात्रा जो स्वतः ही विस्फोटित होने के लिए आवश्यक होती है क्रांतिक मात्रा कहलाती है। यूरेनियम 235 के लिए इसका मान लगभग होता है। ऑप्शन ए देखिए चार किलोग्राम, बी है एक किलोग्राम, सी है नौ किलोग्राम और डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन बी एक किलोग्राम। पचास में है वह ऊर्जा जो नाभिकीय कणों को वापस में बांध कर रखती क्या कहलाती है? बंधन ऊर्जा कहलाएगी। ऑप्शन देखिए बी जगह सही। अगला क्वेश्चन देखिए बाईस में पूछा हुआ है, नरौरा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है राजस्थान, बी है गुजरात, सी है महाराष्ट्र और डी है उत्तर प्रदेश। सही आंसर होगा डी उत्तर प्रदेश। बावन में निम्न में से उत्तम ऊर्जा स्रोत कौन सा है? कोयला है, लकड़ी है, पेट्रोलियम है या बायोमास है? सही आंसर होगा बायोमास यानी कि डी, और ये भी उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तिरपन में देखिए निम्न में से कौन सा स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है? उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए कोयला, बी लकड़ी, सी प्राकृतिक गैस और डी इनमें से सभी। सही आंसर क्या हो जाएगा? प्राकृतिक गैस। चौवन में टिहरी बांध निर्माण का उद्देश्य क्या था? ये क्वेश्चन देखिए बाईस में पूछा हुआ है। टिहरी बांध निर्माण का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए है जल आपूर्ति, बी है भूमि सिंचाई और सी है बिजली उत्पादन, डी है इनमें से सभी। तो सही आंसर होगा डी इनमें से सभी। पचपन में अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, ये बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कोयला, पवन, जल और ऊर्जा। देखिए जल, पवन, ऊर्जा तो नवीकरणीय स्रोत है, लेकिन कोयला क्या हो जाएगा? अनवीकरणीय स्रोत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तरंगदैर्घ्य को समानतः व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन मीटर में, हर्ज में, मीटर प्रति सेकंड में, डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए मीटर में, तरंगदैर्घ्य को मीटर में व्यक्त किया जाता है। ये देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन था। तो दोस्तों क्लास टेंथ के फिजिक्स का जितना भी चैप्टर था, आज हम लोग हम लोग ऊर्जा के स्रोत का ऑब्जेक्टिव देखे, लेकिन जितना भी चैप्टर था आपका सभी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समाप्त हो गया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन को दबाइए, ताकि जैसे ही आप लोग के लिए कोई नया वीडियो लेकर के आएंगे उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। धन्यवाद।